तो कैसे हो दोस्तों मैं आसा गरता हूँ श्यांदा तरीके से आप लोग अपनी लाइफ को इंजोई कर रहे हो अपनी सेथ, फैमली और प्राइक जान काफी अच्छे से रख रहे हो ये जो वीडियो है इस वीडियो में हम लोग अगस्त मंत का करेंट अफेर कवर करेंगे 2021 का ये मंतली वीडियो जो थी मैंने स्टार्ट की थी आप लोग की मई 2020 से मैंने स्टार्ट की थी तो आप लोग अब फिलाद देख सकते हैं मई से लेके अब यहाँ पर हम लोग अगस्त 2021 पर आ चुके हैं तो इस तरीके से अगर आप लोग देखेगा तो आप लोग को देखने को मिलेगा मई, जून, जुलाई, अगस्त, सेप्टमबर, अक्टूबर, नॉवंबर, दिसंबर ये 6 महीने तो मैंने आप लोग को 2020 के कवर किये और उसके बाद में अब आप लोगे सामने हैं आप जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रेल, मई, जून, जुलाई, अगस्त यहाँ तक का अब आप लोगा ये हो गया basically किसका 2021 तक का तो जैसा मैंने आप लोग को बोला था कि लगबख देड़ साल का करेंट अफिर आप लोग का कवर हो जाएगा वैसे बोला तो मैंने एक साल का था पर लेकिन लगबख देड़ साल का आप लोग को करेंट अफिर कवर हो जाएगा आप लोग का एक्जाम से पहले तो इसका मतलब यह है कि आगे आने वाले किसी भी exam को अगर आप लोग तयारी कर रहे है NDA, CDS, किसी स्टेट का PCS या फिर जो भी exam आप लोग बोल सकते हैं UPS, CIS या फिर आगे चल कर अगर Assistant, Provenant, Fund Commissioner का exam आता है तो ये वीडियो आप लोगो बहुत ज़्यादा पहुचाने वाली है इस वीडियो के अंदर क्या कि हम लोग कवर करते हैं यहाँ पर National, International News जो भी हाँ पर Index होते हैं कोई Government Scheme होती है, Science और Tech की कोई News रहती है कोई Environment-related News रहती है, Map-based कोई Location रहती है जो भी तमाम एक महीने के अंदर घटित घटनाए होती है वो सारा मैं यहाँ पर कवर करने वाला हूँ तो अच्छे से Enjoy की जगा इस वीडियो को और अगर आप लोग को लगे वीडियो देखने के बाद में आर इसकी PDF आप लोग के पास में होने चाहिए तो टेलिग्राम से जाकर आप लोग इसकी PDF डाउनलोड के लेना इस्टडी लवर वीर के नाम से टेलिग्राम का लिंक आप लोग को वीडियो के नीचे मिल जाएगा सारी PDF आप लोग को हाँ पर आज तक का जितनी भी मेरे वीडियो बनाई है उनका सबका एक जगे एक खटा आप लोग का PDF मिल जाएगा यह है यहाँ पर टेलिग्राम जिस किसी ने नहीं देखा है यहाँ पर काफी सारे मेंबर जुड़े हैं लांक से ज़्यादा मेंबर जुड़े हैं आप लगबग डेल लांके करीब आप लोग बोल सकते हैं तो यहाँ पर आप लोग को सारी चीज़े एक जगे एक खटी मिल जाती है तो PDF जाकर डाउनलोड कर लेना वीडियो के नीचे लिंक प्रोवाइड करा दूँगा और इसी के साथ में अगर answer writing group में भी आप लोग जाना चाहता है तो भी आप लोग यहाँ से जुइन कर सकते हैं answer writing group में भी आप लोग जा सकते हैं quality अगर आप लोगो देखनी है तो उसके लिए भी सारी जो PDF में ने प्रोवाइड करा दिये quality देख सकते हैं बागी कैसे exam की त्यारी करनी है और ये सब चीजे भी आप लोगो यहाँ पर available है कि कैसे आप लोग यहाँ पर complete जो त्यारी करनी है exam की NCRT कैसे पढ़नी है, time table कैसे बनाना है, answer writing कैसे करनी है option subject कैसे चूज करना है, essay कैसे निकना है, cset कैसे cover करें दर सारी चीजे आप लोगो provide करा रखे, pin कर रखा है, comment जा कर आप लोग पढ़ लेना तो इसलिए patience के साथ में देखेगा, आनी तो थी है video Sunday में, पर लेकिन थोड़ी सी लेट अभी हो रही है आप लोग के सामने, क्योंकि जिस तरीके से मुझे cover करना था, उस तरीके से मुझे थोड़ा सा ओर टाइम लग गया, मैं सोच रहा था कि detail में थोड़ा सा इस तरीके से cover करूँ जो first time भी अगर किसे ने current affair नहीं देखा है, उसको देखकर भी चीजे समझ में आ जाए, उसको भी ये न रहे, कि हाँ यार ये चीजे कहां से आ गई, तो इस तरीके से यहां पर बात कर रहा हूँ, ओलंपिक के बारे में, ना कि पैर ओलंपिक के बारे में, तो दोनों में आप लोग confusion बिलकुल नहीं रखना है, उसके बारे में फिर आप लोग को आगे चीजे देखने को मिलेगी, फिलाल अभी हम लोग यहां पर ओलंपिक के बारे बाते कर र पर end में आकर यहां पर USA ने एक तरी से पल्टा मार दिया और China जो है दूसरे नंबर पर आ गया 88 medal के साथ में आप लोग को यह तो पता हिए कि gold जिसके पास में ज्यादा होते हैं उसी के इसाब से medal tally जो है वो count की जाती है हमारी country की जो position रही हां पर यह 48 वी position रही 48 वी position में ह जो थे नंबर पर और 48 वे नंबर पर थे हम तो यह basic information है अब game के बारे में अगर आप लोग उसे exam में पूछ ले कौन कौन परसन जो है वो किस-किस game से लिटर था तो नीरत चोपड़ा के द्वारा गोल जीता गया तो यह athlete की category में javelin throw में थे यहां पर यह ठीक है इसी के सा style category में थे हाँ पर wrestling के अंदर ठीक है game जुरूर याद रखेगा match करने के लिए परसन का नाम सामने रखा इसी के साथ में अगर bronze category में बात करें तो यहां पर PV सिंधू के द्वारा जीता गया badminton के लिए इसी के साथ में bronze category में जाएंगे तो लवलीना के द्वारा जीता गया boxing के अंदर में श्यांदार performance हमारी hockey की देखने को मिली men's hockey team की उनके द्वारा hockey में हाँ पर bronze medal जीता गया तो काफी important try हमारे देश के लिए और बजरन पूनिया के द्वारे हाँ पर basically यह आप लोग को देखने को मिला bronze medal wrestling की category में इसी के साथ में कुछ important personality के नाम आप लोग और याद रख सकते हैं आप नाम नहीं बस basically कुछ information याद आप लोग रख सकते हैं जैसे कि अगर बात करें हमारे country की Indian hockey team जो है वो fourth number पर रही एक श्यांदार performance के साथ में एक तरीके सा आप लोग बोल सकते हैं कि एक जजबे एक नहीं कोई background नहीं है आप लोग देखते हैं अग यहाँ पर एक तरीके से आप लोग बोल सकते हैं कि salute करने वाली बात यहाँ पर है टोटल अगर personality को आप लोग यहाँ पर देखेंगे तो यह थी सारी personality जिनके द्वारा हमारी country का जो एक तरीके से उनने कहते हैं कि एक गोरभ बढ़ाया गया international level पर तो सारी personality के एक फोटो है बाकि अगर overall आप लोग यहाँ पर जानना चाते हैं ठीक है तो यह summer olympic के होगे total 7 medal इसमें याद रखेगा flag bearer जब opening ceremony थी यहाँ पर तो वो maricom थी और इसी के साथ में manpreet Singh ठीक है जब flag bearer यहाँ पर हुआ closing ceremony यानिके धवज रोहक जब यहाँ पर खेल complete way समावत वे तो ब maricom और manpreet Singh थे यहाँ पर opening ceremony में और यहाँ पर flag bear थे यहाँ पर बजरंग पूनिया important question मन सकता है जापान में यह game आप लोग यहाँ पर देखने को मिले इंडिया के total मिलाकर अगर 8 तक के olympic के इत्यास में कोई आप लोग उसे पूछने ले लगे कितने gold हो चुकें तो 10 gold medal हो चुके हैं 9 silver हो चुके हैं 16 bronze हो चुके हैं तो total मिलाकर हमारे पास में अब तक का 35 medal आप लोग यहाँ पर देखने को मिलेगे तो यह basic information है बाकी अगर आप लोगों से कुछ थोड़ा सा पीछे की बात कोई पूछने लगे तो अब तक की अगर best performance को यह आप लोगों से यहाँ पर 2 medal हमारे पास में थे एक silver था पीबी सिंदु का और दूसरा bronze था यहाँ पर यह ठीक है तो यह 2016 के olympic आप लोगों को देखने को मिले 2012 के olympic में हमारे पास में हाँ पर 6 medal थे total मिलाकर ठीक है तो यह हलका सा ideas के बारे में रख सकते हैं पर लेकिन अगर अब तक का इत्याज उठाकर आप लोग दें होगे सबसे best performance जो हमारी रही वो रही Tokyo Olympics के अंदर में तो यह काफी important है जो कि आप लोगों से confusion में डाल कर अगर कोई बाते पूछ ले तो confused मत होना इसके बारे में idea रखेगा ठीक है तो इसके बारे में आप लोगों को idea रखना है तो यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा मेजर ध्यांचद खेल रतन अवोड अब इसका नाम कर देगया है जो अवोड है कुछ ऐसा आप लोगों यहाँ पर देखने को मिलेगा पहले राजिव गांधी खेल रतन के नाम से यहाँ पर यह जाना जाता था अब तक टोटल मिला कर यहाँ पर कितने लोगों को मिल चुक है तो 45 लोगों को यह मिल चुक है यहाँ पर फस्ट जो किसको मिला था है आपर यह तो विस्वनात आनन जी थे जिनको मिला था और इसेनली अभी हाँ पर इन 5 प्लेयर को दिया गया है रोहित सर्मा मरियपपन इसी के साथ में मनिका बत्रा विनेस फोगाट और रानी रामपाल तो इनको यहाँ पर यह बेसिकली अवोड मिला है अगर बात करें यहाँ पर तो 25 लाक रुपे हाँ पर रिवोड दिया जाते हैं गोर्मेंट ओफ इंडे की साइड से त तो यह हाइस्ट अवोड आप लोगों को देखने को मिलेगा इस स्पोर्ट के कैटेगरी में हमारी केंट्री गंदर तो ध्यान चेंजी के नाम पर इस अवोड का नाम रखा गया है फिलाल रिसेंटली नाम चेंजगर का इंपोर्टन बात यहाँ पर अगर मैं कोश्चन आप लोग बोल सकते हैं वो आप लोग को military category में देखने को मिलेगा हाला कि इसके ओपर मैं आगे भी बात करूँगा इसे आप लोग के question भी बन सकते हैं आप लोग डिटेल में बताऊंगा अभी सके बारे में किया क्या चीज़े हैं क्योंकि इसके ओपर recently अभी एक movie भी नाय था नैनो मेगजीन जब मैंने आप लोग से डिसस के थी तो यहाँ पर यह विक्रम बत्रा के बारे में तो काफी important news है जब इसके ओपर नजर डालेंगे तो तब मैं आप लोग को डिटेल में बताऊंगा इन अवोड के बारे में कोई confusion आप लोग के माइंड में नहीं रहेगा तो फिलाल अभी हाँ पर बात करते हैं basically मेजर ध्यांचन जी के बारे में मेजर ध्यांचन जी के दौरा हमारा जो स्वाने मित्यास create किया गया तो लगातार तीन बार हमारी होकी के दौरा गोल जीतेगे 1928 में 1932 में और 1936 में तो यह जो गोल जीतेगे यह जांचन जी के दौरा जो शांदार परफोर्म में देखने को मिली वहां से यह गोल निकल कर आए इसलिए इनको the magician, the wizard यानि के होकी के जादूगर इनको बोला जाता था तो 29 अगस्त जो है इसलिए हम लोग किस particular day के रूप में celebrate करते हैं पता है आप लोगो चलिए बताईए देखता हूँ कौन कौन इसका सियांसर देता है यह तो आप लोगो बता ही होना चाहिए 29 अगस्त देखता है, हम लोग एक particular day के रूप में celebrate करते हैं वो day कौन सा है, बताईए चलिए जो अध्यान चन्जी जो थे हैं यहाँ पर इनके नाम से basically लिए connected है और यहाँ पर यह जो पैदावे थे परियाग राज जिसको आजकेर में बोलते हैं, आजकेर में उत्तर परदेश में यह पैदावे थे और 3 December 1979 में All India Institute of Medical Science aims के अंदर इनके द्वारा अपनी आखरी सांसे ले गई थे तो यह इनके बारे में basic information हो गई और award के बारे में आप लोग बताया तो कोई confusion आप लोगे mind में नहीं होना चाहिए जब हमारी parliament का session चल रहा था तो official language जो थी हाँ पर यह news में थी तो इसके बारे में मैं आप लोगों से थोड़ी बात कर लेता हूँ classical language के बारे में थोड़ी बात कर लेंगे इससे question बन जाता है अगर आप लोग नहीं EPFO का paper अभी उठा आगर देखा होगा तो उसमें भी हाँ पर question निकल गया था आप लोगा तो आगे भी question बन जाएगा तो confusion मत रखना थोड़ा सा detail में बात कर लूगा 8th schedule हमारे समिधान में जब आप लोग देखेंगे आप लोगो बताऊंगा detail में पहले classical language का एक बार देख लेते हैं सबसे पहली classical language तमिलाडू के अंदर basically तमिल को डिकलेर किया गया तुथायन 4 में दूसरे नंबर पर संस्कृती confused मत होना पहली संस्कृत नहीं थी पहली तमिल थी ठीक है 2014 में जैन community को minority का category का दर्जा जे गया था बाकी जो पांच जो कैटेगरी थी minority की वो starting से आप लोगो देखने को मिल रही थी 1993 से ठीक है वो पांच की पांच category कौन सी है उनको लिखकर एक बार आप लोग revise कर लिजे तो ये आप लोग थोड़ा सा लंबे समय तक याद रख पाएंगे तो all जो हैंपर classical language है वो आठवे schedule में आप लोग को देखने को मिल जाती है तो confuse मत होना बिलकुल भी अभी EPFO के अंदर आप लोग को basically question दे दिया और उसमें पूछ लिया कि बताये कौन सी यहाँ पर official language नहीं है यानि कौन सी language its schedule की language नहीं है और फिर आप लोग को बोल सकते हैं कौन सी language schedule language नहीं है तो अगर originally आप लोग समिधान के अंदर जाएंगे तो 14 है total language थी पर लेकिन जैसे जैसे चीज़े आगे बढ़ी तो total मिलाकर 8 language इसके अंदर add हो गई तो आज के ड़ में 22 language बन चुकी है यह जो 22 language है यह total मिलाकर 8 language add की गई आठवे schedule में तो इसको थोड़ा सा ट्रीक है याद रखेलना आठवे schedule में 8 language add की गई तो 22 language होगी तो आज की date में आसामीज, बंगालीज, गुजराती, हिंदी, कन्नेट, कसमीरी, कौनकनी, मलियालम, मनिपूरी, मराथी, नेपाली याद रखेगा नेपाली भी इसके अंदर है, confuse मत हो ना, उरिया है, पंजाबी है, संस्कृत है, सिंधी है, तमिल, तेलगू, उर्दू, बोडो, संथाली, मैथली और इसके साथ में डोगरी तो ये टोटल मिलाकर 22 लेंग्वेज आप लोगो को देखने को मिलेगी, पर लेकिन जो स्टार्टिंग में लेंग्वेज थी, तो उसके बाद में कौन-कौन सी आड हुई, तो important question ये भी पूछे जा चुक है, और ये देखे, यहां से तो question आप लोगो के निकल ही रहे है, तो बात करें तो हैं, हाँ पर सिंधी एड की गई, हाँ पर जो 21 वा constitution amendment किया गया 1977 में, याद रखेगा, कौन का नी मनीपूरी और नेपाली एड की गई, नेपाली ओरिजनल समिधान में नहीं थी, बाद में एड की गई, याद रखना, 71 amendment किया गया है हाँ पर 1992 में, इसी के साथ में, बोडो, डोगरी, मैतली और संथाली जो थी हाँ पर ये, ये बानवा, यानिकि 92 second constitutional amendment किया गया 2003 में, उसके बाद में ये एड की गई, तो इनको official language बोलते हैं, क्योंकि 8-way schedule में आप लोग को ये देखने को मिलेगी, तो confusion नहीं रखना है, किसी भी तरीके से mind में ए हाँ पर सिधार्त के द्वारा निभाया गये हाँ पर, तो कैप्टन विकरम बत्रा जो थे हमारी country में, ये एक सहीद, जो कि कारगिल वोर 99 की जब हुई थी, उसमें ये सहीद हो गये थे, तो उनके चलते हाँ पर इनको प्रमवीर चकर भी मिला, जो कि हमारी country में highest award की के आता है, और ये इनको posthumously दिया गया, यानिकि मर्नो ओपरांत इनको यहाँ पर ये award दिया गया, बत्रा साफ जो थे हाँ यहाँ पर, ये CDS के थ्रू यहाँ पर select होई थे, service selection board SSB इनके गलाबाद था, 1996 में, तो इंडियन आर्मी में, लेक्टिनेंट की पोस्ट पर 13 battalion जम मांगे more, यानिकि अभी जिन नहीं भराया, और काम चाहिए, तो इस तरीके से यहाँ पर, जब यहाँ पर इनको यहाँ पर ले गए यहाँ पर, तो उस टाइम पर आप लोग ने अगर ये movie देखियो, तो आप लोग ने देखा होगा, last तक अगर movie देखिये, तो आप लोग हमारे जो योद्धा है उनके द्वारा, उनकी जिस तरीके से अपनी जान खत्रे में डाल कर देश को बचाने के लिए अपनी पूरी जिन्दगी जगादी दाओं पर, उनको आवोड दियते हैं, और दूसरा है पीस टाइम पर, यानकि जो सान्ती बनाए रखने के लिए, य यहाँ पर सब में वीर लगावा है, इसका मदलब यह है कि यहाँ पर वीर गात है, इनके द्वारा लिखी गए यह एक तरी से देश के लिए, तो उसके चलते हैं पर यह याद रखेगा जिसमें वीर लगावा है, यह कैटेगरी आप लोग इहाँ पर देखने को मिलेगी, तो यह भी आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, तो टोटल मिलाकर यह 6 अवोड आप लोगो देखने को मिलेगे, जिनसे कई बार आप लोगो वो कोईशन भी एक्जामे बन जाता है, तो इसके बारे में याद रखेगा कोई confusion नहीं होना चाहिए, आगे काफी important है यहाँ प पोस्ट इनके द्वारा जोइन किये गए यहाँ पर, तो यह इंडो तिबितन पुलिस फोर्स में किये गए बेसिकली, जिसको ITBPN के इंडो तिबितन बोडर पुलिस आप लोग बोलते हैं, ठाक है, तो इसके बारे में information रखेगा, अगर कोई पूशले आप लोगों से कहां यह किसके अंडर आती है, तो Central Army Police Force यहाँ पर basically Ministry of Home Affairs के अंडर में आती है, Confuse मत हो जाना, Defense Ministry के अंडर में नहीं आती है, Ministry of Home Affairs के अंडर में आती है, Paramilitary Forces जो हमारी country के होती है, Other कौन सी है, Assam Rifle Border Security Force, Central Industrial Security Force है, Central Reserve Police Force, National Security Guard और इसी के साथ में हैं पर सहस्तर सीमा बल, Important Question आप उन से Border के हाँ पर basically secure करती है, तो Pakistan अगर India का Border करें तो BSF secure करती है, Border Movie देखियोगी सनी देवल वाली, उसमें पहले स्टार्टिंग में सुनिल सेट्की रहते हैं, तो BSF के रहते हों, उसके बाद भी फिर Army आती है, ठीक है, तो Border पर पहले स्टार्टिंग में बिना War Zone नहीं है तो सांती में काम करेगा, तो Border security force, ठीक है, इंडिया बंगलादेस Border पर भी हाँ पर यही देखने को मिलेगा BSF, क्योंकि बंगलादेस और पाकिस्तान पहले एक ही हुआ करते थे, तो इसलिए दोनों के लिए एक ही force काम करती ही नजर आती है, इसी के साथ में नेपाल और इस एक information जिसके बारे में आप लोग को idea होना चाहिए, ठीक है, आगे चलते हैं, यहाँ पर basically बात की जारी है, अभी recently हमारी country के और दूसरी country के और यहाँ पर जो deputy security advisor है, उनकी एक meeting देखने को मिली, तो यह जो meeting थी हाँ पर इसमें स्रिलंका, इंडिया, basically हमारी country के दोरा, म गिलंका के दोरा, तो चार pillar पर इनके दोरा काम करने की बात की जारी है, समूंदर की security कैसे रखनी है, human trafficking नहीं होनी चाहिए, इनसानों की खरीद बेच, उननी के इनसानों की देह का वयापार करना, terrorism को कैसे रोगना और cyber security, तो इन चार मुद्दों के ओपर इनके दोरा बात में बस एक मिटिंग में आ सकते हैं, पर लेकिन अगली बार जो मिटिंग हैं पर होने वाली है, तो बोला गया कि बंगलादेश, सेसल्स और मिरुसस को यहाँ पर जो तीनों observer है, invite कया गया, full membership के लिए, next जो मिटिंग होने वाली है, वो मौलदीम में आप लोगो देखने को मिलेगी, यानि कि इंडिया, सिरलंका, मोलदीर थे हैं अब तक यहाँ पर आने वाले टाइम में बंगलादेश, सेसल्स और मिरुसस देखने को मिलेगी इस पर्टिकलर मिटिंग के अंदर में, और इंडियान ओशन के अंदर यह security प्रोवाइड करते हुए नजर आएंगे, तो इसके बारे में यह है basic information, confusion नहीं होना चाहिए, ठीक है, नेश्ट जो news है हाँ पर यह काफी important है, question direct पूछ लेंगे कि Indian Council of Medical Research जिसको ICMR आप लोग बोलते हैं, यह बताइए कि ICMR जो है हाँ पर उसके द्वारा यह पूछ लेंगे आप लोगों से कि हमारी country में जो recently snake bite होता है, उसकी report किसके द्वारा प्रसुत की गए तो Indian Council of Medical Research के द्वारा ICMR के द्वारा इसको प्रसुत किया गया है, तो ICMR के द्वारे हाँ पर यह बताया गया है कि आज की date में अगर all over world में आप लोग देखेगा, इसने एक bite के सबसे ज़्यादे case हमारी country में देखने को मिलते है साप के काटने के, और 50% जो total death होती है all over world में, यह पूरी दुनिया में यतने लोगों की जान जाती है, उसके 50% लोग जो हमारी country में अकेले मरते हैं साप के काटने से, important मुद्धा है हाँ यह भी पूछा जा सकते है, world health organization के बारे में जिसको आप लोग WHO बोलते है, world health organization के लोग tropical area में जाएंगे, जैसे यह हो गया, यहाँ पर यह हो गया, basically यह हो गया, tropic of cancer और नीचे हो गया, tropic of Capricorn, तो इसके आसपास वाला reason जो tropical area है, वहाँ पर आप लोगो maximum साफ वगरा यह जीवजनतू पाय जाते हैं, तो इसके चलते हैं इस particular reason में काफी सारे लोगों की जान जाती है, तो हमारी country इसमें top पर है, तो यह important है, जो की question बन सकते हैं, तो confusion नहीं रखना है, detail में आप लोगो सारी चीज़े बता दी, अब आगे बढ़ते हैं, next news के ओर, यह जो important news यहाँ पर निकल कर आ रही है, हमारी country के election commission of India की side से हाँ पर यह news निकल कर आए, पोलिटी के अंदर important news आप लोग ही बन जाती है, basically बात की जारी यहाँ पर, forum of election, forum of election management body of South Asia, तो इसको F.E.M.B.O.S.A के नाम से जानते हैं, तो अभी क्या हुआ basically, यह जो body थी, इसकी chairmanship थी हमारे पास में, पर लेकिन अभी जो chairmanship चले गए है, यह भुटान के पास में चले आते हैं, वो यहाँ पर आप लोग को chairperson देखने को मिले, अब भुटान की side से chairperson आप लोग के यहाँ पर देखने को मिलेंगे, भुटान के जो election commission of भुटान है, उनकी side से, ठीक है, तो यह आप लोग को आगे, इनके पास में chairmanship होगी, यह जो body है basically, 2012 में, election management body of South country के द्वार यहाँ पर focus किया गया, कि ऐसा कुछ होना चाहिए, जब third conference यहाँ पर रूरेती, तो उसके चलते हैं, यह बोड़ी निकाल कर यह ले कर आए, अगर बात करें, 7 member यहाँ पर आप लोग को देखने को मिलेंगे, इंडिया के लावा हो, अफगानिस्तान, बंगलदिस, बुटा तो हमारे पास में थी, अभी भुटान के पास में चली गिए, तो इसके चलते हैं, इसके बारे में मोटी-मोटी information रख सकते हैं, आगे चलते हैं, यहाँ पर काफी important बात की जा रही है, Indian Air Force के द्वारा, अभी world का highest mobile air traffic control जो tower लगाया गया हो, कहाँ पर लगाया गया, तो यह करनी है, जहाज की वो सब चीजे, तो advanced landing ground के चलते हैं, लद्दाक के अंदर यह चीजे आप लोग को देखने को मिलेगी, air traffic control tower जो है, यहाँ पर यहाँ पर fixed आप लोग को देखने को मिलेगा, जिसके चलते हैं, यहाँ पर fixed wing aircraft या फिर helicopter operation जो हैं, लद्दाक वाली reason में, आप लोग को देखने को मिलेगा, एक particular person जो है कंथे पर लेकर चल सकता है, यह ऐसा, यह air defense missile system भी आप लोग के हाँ पर देखने को मिल रहे है, अगर कोई air में attack करता है, तो उसको हम लोग मूँ तोड़ जवाब दे सके हैं, यानि कि हम लोग यहाँ पर लद्दाक वाले reason मे security provide कराने की कोसिस करें, अच्छे से अच्छे level की, इसी के चलते हैं आपर air fighter craft जो हैं आपर MiG20 या फिर रफेल जैसे भी इस्तन लद्दाक में हाँ पर तैनात किया गये हैं, तो कई सारी ऐसी चीज़ा आप लोग हैं आपर देखने को मिलेगी, जिन के ओपर अच्छे से काम descend, यह यहाँ पर basically इसका resolution अप्रूव किया, आप लोगों कुछ दिनों पहले मैंने एक news भी discuss की तो उसमें यह बताया था, कि एक African इंसान को basically घुटनों के तले दवा कर, एक basically पुलिस वाला था अमेरिका के अंदर उसने उसकी जान ले ली, तो उसके चलते हो काफी बड़ा पर यह हमारे पास में देखने को मिले, तो इसके चलते हैं एक important question बन जाएगा, 2014 के अंदर General Assembly के अंदर officially launch किया था, international decade, decade मतलब 10 साल for people of African descent, यानि कि अफ्रीकन मूल के लोगों के लिए, तो अगर आप लोगों से पूछ ले कि international decade for people of African descent, जो अब डिसेंट है, वो कब से कब त ठीक है, तो confusion नहीं है, इसके चलते हैं आप लोग लंबे समय तक इन चीजों को याद रख पाओगे, तो ये थी basic information, आईए, अब आगे बढ़ते हैं आपर next news के ओर, ये जो बात की जारी है काफी important है, अगर आप लोग उत्तर परदेश से निकल कर आते हैं, तो ऐसे news आप के लिए important हो जाते हैं काफी, उत्तर परदेश गवर्मेंट के दोरा काफी बड़ा step उठाया गया, आप लोगों ने history में पढ़ा होगा, काकोरी train के बारे में, काकोरी train conspiracy बोला जाता है इसको, या फिर इसको गलत नाम से बगार जाता है, रोबरी के नाम से, पर लेकिन अभ पर उनको पैसा मिल सके और उस पैसों का फिर बें utilize कर सके प्रोपर वे में, तो उसके चलते हैं याद रखेगा, तो 1925 में यह आप लोगों को देखने को मिला, काकोरी train action जो यहाँ पर निकल कर आया, तो उत्तर परदेश गवर्मेंट के दोरा काकोरी train conspiracy सडियंत्र को, या क काकोरी train robbery को अब यहाँ पर काकोरी train action का नाम दे दिया गया है, तो कब हो था यहाँ पर 1925 में हो था, काकोरी है कहाँ पर लखनों के पास में आप लोगों को देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर train इनके दोरा लुटी गई थी, राम परसाद बिसमिल असपाक उल्ला खान तो इसके बारे में यह basic information है, हिस्टी का भी question आप लोगों से बन सकता है, कई बार कई सारे incident के नाम देकर आप लोगों से date पुछ ले आती है, year पुछ ले आता है, तो यह छोड़ी छोड़ी चीज़े हैं, आप लोग याद रखेगा, ठीक है, जैसे आप लोगों ने देख इन जम्मो एन कासमीर, अगर आप लोगों से कोई पूछ लेगी, forum for human right in जम्मो एन कासमीर, उसके द्वारा एक report release की गई, यह जो basically किसकी अज्यक्सता में हापर यह forum बनाय गया था, तो याद रखेगा, यह forum जो बनाय गया था है, यह मदन भी लाकूर, और इसी के साथ में former जो कसमीर इंटर लोकेटर थे, जिनका नाम था, यहाँ पर राधा कुमार, इन दोनों के द्वारा co-chair किया गया हाँ पर independently इसको, तो इनके द्वारा यह देखा गया कि जब हमारी country में article 370 और article 35 यह हटाया गया जम्मो एन कासमीर से, तब से लेके अब तक का अगर हम बाद देखने को मिलते हैं, और बाकी जो बोला गया था, नोर्मल सी, ग्राउंड पर जल्दी ही आती ही नजर आएगी, तो वो भी अब तक कोई जाद है, नोर्मल सी देखने को मिलने रही है, तो वो भी बहुत बड़ी दिक्कत है, तो यह तो बात होगे लिखने के लिए बाकी important question यहां से बन जाएगा, फिर मत बोलना question कहां से आ गया, तो भाई साब यहां से आ गया, पूछ लेंगे हाँ पर forum for human right in JNK, उसको किसके द्वारा चेयर किया गया, तो को चेयर किया गया, को चेयर मतलब दो लोगों के द्वारा, तो मदन भी लोकुर और राधा कुम Institute of Ayurveda and Folk Medicine Research, ठीक है, तो यह इसका नाम चेंज कर देगी है, तो यहां पर यह जो institute है, यहां पर quality of educational research करेगा Ayurveda और जो भी local medicine है उसके अंदर, और कहां पर यह located है, यह question important हो जाता है, तो यह Arunachal परदेश के अंदर located है, नोर्थ इस्ट वाले एरिया में, तो जो यहां पर opportunity provide कराएगा, जो student है, आपर अपने देश के और साथी साथ, अगर बाहर से, जैसे तिबबत, भुटान, मंगोलिया, नेपाल, चाइना, जो Asian country अगर यहां पर आना चाहती है, तो उनको भी हाँ पर यह help provide कराएगा, क्योंकि या Ayurveda और योगा में, यह सारे procedure जो है, यह मिलक अगर काम करते हैं, ठीक है, तो यह basic information हो गई, next important question बन सकते हैं आपर, यह अगर महरास्ता से आप लोग आते हैं, तो आप लोग लिए थोड़ा सा और जदे important हो जाएगा, महरास्ता भूसन सेलेक्शन कमिटी के द्वारा, जो की chair की यह हाँ पर चेपिनिश्टर उदर ठाग यह 1996 में हाँ पर पुर्सुत्तम, पुर्सुत्तम लक्समन डेस पांडे को यहाँ पर यह अवोर्ड दिया गया था, लिटरेसी के फिल्ड में, बाकी यह जो अवोर्ड हैं आपर यह लिटरेसी, आर्ट, स्पोर्ट और साइंस की कैटेगरी में दिया जाता था, आगे चलकर इसके अंदर social work, journalism और इसके साथ में public administration और health service वगरा भी add कर दी गई, तो महरास्ता से आगर आप लोग आते हैं तो यह important question बन जाते हैं, ठीक है, आगे बढ़ते ही हाँ यह important बात यहाँ पर जो निकल कर आ रही है, यह आ रही है controller journal of account की side से निकल गा, फिर से वही बोल रहा ह news इतनी सारी है, खाबर इतनी सारी है, अगर रटने बैठोगे तो दिमाग चल जाएगा, बस मज़े में सुनते रो, एक लह में सुनते चले जाओ, ठीक है, आप लोग इसको revision कर लेना, इसके बाद में जभी चीज़े आप लोग को याद रहेंगी, और अगर आप लोग regular व आप लोग frustrated फिल नहीं करेंगे, irritated फिल नहीं करेंगे, तो यह काम आप लोग जुरूर किया कीज़े, ठीक है, तो यहाँ पर बात करें, तो यहाँ पर दीपक दाज जो है, वो अभी हाँ पर 25th controller general of account जो है, उसका पदिन को मिल गया है, अगस्त के महिने से यहाँ पर, यह कि ministry के अंडर में आते है, तो ministry of finance के अंडर में आते है, तो यह principal accounting advisor होते है, government of India के, ठीक है, तो यह important है आपर, इसी के साथ में हाँ पर establishment, जो किया जाता है, technical sound, जो management account है, आपर वो सारी चीज़ें इनके द्वरा, एक responsibility ली जाती है, क्या यह समिधान के अंदर मैंसन है, जी हाँ, एक constitutional बोड़ी है, account, यहाँ पर बात करें, article 150 के अंदर, आप लोगो देखने को मिलेगा, annual, annual appropriation account, इसी के साथ में union finance, यह submit की जात account अलग है, यह दोनों अलग अलग बोड़ी है, तो दोनों में confusion आना आप लोगो बिल्कुल भी नहीं है, ठीक है, आगे चलते हैं यहाँ पर, यह important news आप लोग science and tech के field में हाँ पर बोल सकते हो, हुआ क्या basically, union, जो minister है आपर, उनके द्वारा राजिस सभा में inform किया गया, basically, basically, geo amazing, जो satellite के बारे में, जिसको EOS03 बोला गया, तो launch किया जाना है, यहाँ पर third, जो quarter में है, 2021 के, यह बोला गया, यह काम क्या करेगा है, यहाँ पर EOS, जिसको basically, हाँ पर देखने को मिला, तो यह हमारी country में, कहाँ पर cyclone आ रहे हैं, कहाँ पर flood आ रहे हैं, तो Indian Ocean के अंदर उसको यह monitor करता हो, नजर आएगा, और एक important बात यहाँ पर यह है, कि capable रहेगा, पूरी country को 4-5 daily, यानि कि 4-5 बार पूरी country का daily एक बार चक्कर लगा देगा, तो कहीं पर भी कोई भी, अगर flood आ रही है, कोई cyclone आ रहा है, तो उसके बारे में information आप लोगों को देखने को मि पूछ ले, तो NASA है, USA की, जो Rose Cosmos है, वो है, Russia की, JAX है, यहाँ पर किसके, Japan की, European Space Agency है, Europe की, और Canada Space Agency है, यहाँ पर Canada की, तो यह basic information होगी, इसके बारे में आप लोग basically idea रखेगा, ठीक है, आगे चलते हैं, next important news के ओर, यहाँ पर जो बात की जा रही है, जैपूर के बारे में ब important question मन जाएगा, अगर आप लोग राइस्थान से आता है, तो यादी रखेगा, बाकी डिरेक्टी भी question मन सकता है, जो मीना community है, उनके दोरा बोला गया है, यहाँ पर, जो basically अमरगर फोट है, यहाँ बनाया गया, मीना जो rural, जो है उनके दोरा है, यहाँ तरीके से, ठीक है, तो इसको लेकर भी इनके बीच में जड़ा फोगे, मीना community और हिंदू, जो group community के बीच में, तो उसकी वेज़े से आपर ये news में आ गया है, ठीक है, तो इसके बारे में कुछ बाते हैं, जो हलका सा idea आप लोग रख सकते हैं, जाले तो नहीं पर हाँ, एक मोटा मोटा idea होना low pass किया गया था, जिसके चलते हैं, अगर कोई Muslim community में कोई महिल आए, उनको अभ दिक्कत जहलने को नहीं मिलेगी, अगर कल को चल कर को उनको तीन बार तलाग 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 बोल कर निकल जाता था, उसके बाद में उनको दिक्कत जहलने पर देती, तो उसके चलते हैं, वो बे अगर बन जाए तो confuse मत होना Prime Minister Modi साहब के दौर है यहाँ पर E-Rupee करके यहाँ पर basically एक system launch किया गया जिसमें बिसका basic परबज यहाँ पर यह था कि किस तरीके से हम लोगों को जादे तर लोगों के पास में payment system को easy तरीके से पहुँचाना है तो E-Rupee जो है यहाँ पर यह cash less है तो cash नहीं देना है एक contact less है contact भी नहीं देना है जैसे QR code होता है na QR code क्या होता है इसको बोलते है quick response ठीक है तो quiz response या फिर SMS के थुरू यहाँ पर चीज़े जो है पहुँचाए जाएंगी तो यहाँ पर यह National Payment Corporation of India यहाँ पर on its UPI platform पर यहाँ पर basically develop किया गया और collaborate मिलकर काम किया गया Ministry of Finance के द्वारा Ministry of Health और Family Welfare और National Health Authority के द्वारा मिलकर यहाँ पर काम किया गया तो जादे से जादे लोगों तक service जोई अच्छे लेवल पर प्रोवाइड करा जा सके एक basic तरीक आप लोग यहाँ पर इसको बोल सकते हैं ठीक है आगे सलते हैं आपर बात की जारी न्यूजीलेंड के बारे में न्यूजीलेंड के अंदर अभी recently यहाँ पर बैन कर दिया गया है conversion therapy पर अगर यहाँ पर कोई अपना sex change करना चाते है LGBTQ community के अंदर अगर बात करें आप लोग यहाँ पर कोई sex change करना चाते है तो 18 साल से नीचे का अगर कोई बच्चा है तो basically उसको यहाँ पर allow नहीं किया गया है तो एक तरीक से 3 साल तक की सजा भी हाँ पर उसकती है तो New Zealand है यह country जिसके बारे में आप लोग idea रखेगा चोटी सी information है बेसिकली जाद है important तो नहीं है दूसरी देश के बारे में पर फिर भी हलका सा idea आप लोग रख सकते हैं ठीक है आगे बात की जा रही है यहाँ पर किसके बारे में तो उसके चलते हैं हम लोग काफी सारे change अपने देश में भी लेकर आ रहे हैं कैसे चीजों को change करना है ताकि हम लोग अच्छे से service जो है उनको provide करा सके है ठीक है तो basic चीजे हैं आगे चलते हैं अभी 36 वा संसकान यहाँ पर देखने को मिला International Maritime Boundary Line यहाँ पर लगबग 2002 से यह excise का participate है और यहाँ पर अभी यह आप लोग को देखने को मिल रहा है ठीक है तो यह है इसके बारे में information आगे चलते हैं यहाँ पर यह important information खासकर अगर गोवा से आप लोग निकल कर आते हैं वैसे तो आप लोगों से लगबग 30 साल से अगर गोवा के अंदर रह रहा है तो उसको वहाँ पर आवाश यह इकाई देने की बात केगी ताकि वहाँ पर उसको एक तरीके से रहने की जगह मिल सकें अगर कोई भार का भी परसन यहाँ पर रह रहा है ठीक है तो यहाँ पर normally क्या बोलते हैं एक तरीक कर करके यानि के original गाउं तो एक तरीक से dignity के साथ में रह पाएंगे भार के लोगों को ज़्यादा है अच्छे से वहाँ पर treat नहीं किया था तो इसके चलते ताकि उनको अच्छे से आपर रहने के लिए जगह मिल सके तो यहाँ पर चीजे निकल कराई एक बिली पास कर दिय साल से अगर ज़्यादा कोई कोई रह रहा है तो उसको यहाँ पर गोवा का sun of soil की category में उसको रख दिया गया है पर लेकिन कई सारे जो local politician थे उनके द्वारा criticize किया गया कि इससे तो काफी सारे लोग यहाँ पर migrate होकर आते रहेंगे तो और ज्यादे दिक्कत बढ़ जाएग governance यहाँ पर जो भी ministry है जो भी हाँ पर channel सब की आप लोगो सारी चीज़ देखने को मिलती है यहाँ पर इंडिया इस जो यहाँ पर government of government of india single unified secure multi channel multi platform multilingual multi service mobile app है यहाँ पर यह सारे राज्ये और state की जो भी schemes है उनको यहाँ पर एक जगया इखटा करकर provide कराने को सिस की जाती है central state के सारी चीज़ आप लोगो देखने को मिलती है अभी हैं यहाँ पर basically map जो हैं पर map my india को follow करते हैं यहाँ पर मेरे रासन कार मेरा रासन इसे के साथ में e-name, domini कई सारी ऐसी service और provide हैं यहाँ पर कराएगी तो आगे चलकर हैं यहाँ पर mundi, blood bank, nearby location कहाँ पर है उनको भी identify क कर सकते हैं और voice direction भी हाँ पर देखने को मिलेगी तो इस app को और ज़्यादा upgrade किया जा रहा है तो among app है यहाँ पर यह क्या है इसका नाम आप लोग जुरूरी याद रखेगा, full form कम से कम आप लोगो बता होना चाहिए, कोई confusion mind में नहीं होना चाहिए, ठीक है, आगे चलते है यहाँ पर basically बात की जा रहे है, recently अभी हमारी country जो है, वो UN Security Council, basically UN Security Council के अंदर हमारी country को state मिली, 2021 के लिए और 2022 के लिए हमारी country को यहाँ पर भी state मिली है, ठीक है, तो यह 8 वी बार, important यहाँ पर यह कि 8 वी बार UN Security Council में हम लोग non permanent member के तोर पर गई है, permanent member कितने 5 है, non permanent member कितने 10 है, total मिलाकर UN Security Council के अंदर 15 member रहते हैं, तो non permanent member जो है, वो 10 है, फिलाल जिसमें से India भी एक है, और permanent member में आप लोगो देखने को मिलेगे 5, जिसमें UK, USA, France, इसी के साथ में Russia और China, तो जिनके पास में veto power होती है, veto power क्या होती है, वो power अगर एक member ने बोल दिया, यह काम नहीं हो होगा, यानि कि सब को सहमत होना पड़ेगा, कोई काम अगर करना है तो, तो UN Security जो Presidency है यहाँ पर वो अफिलाल इंडिया के हाथ में, तो यह काफी important हो गया है, तो इंडिया ने यहाँ पर basically जो तयार कियें, तीन टोपिक जिनके ओपर काम करें, तो इक तो maritime security हो गया, peace keeping हो गया और counter terrorism हो गया, तो इनके ओपर इंडिया यहाँ पर basically काम कर रहे है, तो यह काफी important हो जाता है, तो कोई confusion आप लोग यहाँ पर नहीं रखना है, तो basic information है, इसके बारे में आप लोग यहाथ जरूर रखिएगा, ठीक है, आगे चलते हैं यहाँ पर, इसके बारे में भी आप लोग उसे map-based भी कई बार चीज़े पूछ लिया आती है, अभी basically पाकिस्तान के दौरा क्या किया गया है, 26th constitution amendment किया गया है, यहाँ पर अपनी country के अंदर, और यहाँ पर जो गिलगित बल्दिस्तान जो हमारा area है, जिसको हम लोग पाक occupied area बोलते हैं, पाकिस्तान control area ब OCC कर रहा है कि यह सारी चीज़े proper इसके control में आ जाए, ठीक है, तो इंडिया के दौरा इसके खिलाफ protest भी बोला गया, तो चाइना पाकिस्तान economic corridor में 65 billion के करीब investment चाइना के दौरा किया गया है, जिसके लिए चाइना के लिए काफी important है, चाइना के लिए भी important है, पाकिस्त confusion नहीं होना चाहिए, अगर question आप लोगों से पूछ ले जाए, बहुत important news है, यहाँ से direct question आप लोगा बन सकते हैं, अभी हमारी country के प्रेजिदेंट साब के दौरा 100 जो यहाँ पर, अभी हाँ पर address किया गया, मदरास legislative council का, ठीक है, तो आप लोगों से अगर कोई पूछ ले legislative हमारी country के अंदर, मदरास के अंदर यह देखने को मिली, जो कि यहाँ पर 1861 में basically चीजे British control इंडिया में बनाएगी, आगे अगर बात करें, तो यहाँ पर first Indian, जो हमारी country में Indian council act था 1861 का, उसके इसाब से इनेक्ट यहाँ पर किया गया, और देखिए, यह सारी चीजे क्यो provide कराएगी, क्योंकि आप लोगों को पता है, 1857 की क्रांती हमारे देश में देखने को मिली, उस क्रांती के बाद में, अंग्रेजों की host जो थे, वो थोड़े delay हो गए थे, तो इसके चलते हैं, उन्होंने कुछ-कुछ power transfer जो है, वो इंडिया के हाथ में करना है, करके, वाइसराय का नाम वहाँ पर रख दिया गया, तो यह चोड़े-चोड़े question बन जाते हैं कही बाटिक है, फिर बोलते है question कहां से बन गया, तो थोड़ा सा देव ध्यान दखोगे, तो आप लोगों को पतर है कहां से बन गया, अगर इस news को आप लोग डिलेक्ट देख पर बेसिकलिए बनाएगी और यह काफी important हो गी है, connectivity बनाने के लिए तमिलनाडू और करनाटके के बीच में, तो इसके चलते हैं यहां पर यह कहां से होकर जा रही है, तो यहां पर यह जा रही है, बेसिकलिए होकर पीची वजहानी, जो वाइलाफ सेंचूरिय है, उसमें स पर यहां पर यह, अस्वगंधा के ओपर यह काम कर रहे है, COVID-19 के चलते हैं बोला गया, अगर अस्वगंधा इंसान को खिला जाएगा, तो अस्वगंधा खाने से उसकी बोड़ी में immune system जाएगो, काफी अच्छा यहां पर बना मिलेगा आप लोगो, अस्वगंधा जो इस होते हैं इसको, तो यह आप लोग confused नहीं होना है, ठीक है, तो यह थी basic information इसके बारे में, आगे बात करते हैं, National Commission for Women जो है, उसके द्वारा MOU यानिके Moment of Understanding एक तरीका agreement होता है, यह sign किया गया Bureau of Police Research Development के साथ में, आखिर क्यों यह sign किया गया, आप लोग देखते हैं कि आपर National Commission for Women है, और पुलिस के अंदर भी आप लोगो बहुत सारी महिलाई देखने को मिलेगी, तो पुलिस के अंदर जो महिलाई है, उनको लेकर लोग ज़्यादा sensitive नहीं है, कई सारी issues देखने को मिलते हैं, तो उनके issues को उठाया जा सके, और पुलिस में जो महिलाई है, उन से related जो अगर सही समय पर सही information नहीं मिले तो उस information का कोई मतलब नहीं रह जाता है, जैसे कि माल ये आप लोगो बोला जाए कि आप लोगों ने एक prelims किलियर कर लिया है, prelims किलियर करने के बाद में आप लोग मेंस के exam के लिए या आप लोग जा रहे हैं, ठीक है, आप लोगो पता ह में गपला हुआ, तो उसमें मेरा number नहीं है, ठीक है, दूसरी बार मुझे लगए सा, दूसरी बार भी list लगी है, तीसरी बार इतना confirm नहीं है, पर हाँ, जब last का जो result है, उसमें मेरा नाम आया, ठीक है, तो मेरा नाम आया, मेरे पास में कोई message नहीं है, क्योंकि पहली बार मैंने check कर लिया था, तो मुझे पता ही नहीं चला कि ऐसा कुछ हो रहा है, ठीक है, फिर मेरे पास में mail आता है, जब उसका mains होने, उसका mains होने लगता है, वो भी लगबक 10-12 दिन पहले, 10-12 दिन पहले मेरे पास में mail आता है, कि अपना mains का admit card download कर लो, ठीक है, तो यह आप ल मिले तो ऐसी दिक्कत आप लोगों देखने को मिल जाती है, तो राइस्थान का जो चक्कर देखने को मिला, यह तो मैंने उधान के तोर पर आप लोगों समझाए, ठीक है, तो कई बार information काफी लेट आती है, तो right time पर right information होनी चाहिए, किसानों के लिए बात के लिए कहीं cyclone Indian Council of Agriculture Research जो है, वो यहाँ पर काम कर रही है, इसके साथ मिलकर, एक important बोड़ी है, जो कि यहाँ पर education और research का काम करती है, agriculture के अंदर में, और department of agriculture, research and education के अंदर, ministry of agriculture के अंदर में आती है, और 1929 में इसको बनाया गया था, तो काफी पुरानी बोड़ी है, यह भी इसके बारे भ इसको ना touch-up देते रहना होता है, अगर आप लोग सोचेंगे कि exam आएगा, उसके एक दिन पहले बैट कर आप लोग बातसा बन जाओगे, तो फिर तो यार आप लोग अपने साथ में basically मजा कर रहो है, तो ऐसा मत करो, current affair day by day cover करके चलो, बहुत सारे concept आप लोगे killer होंगे, और आप लोग confidence आएगा, exam में जाकर बैट होगे, ठीक है, सफाई मित्रा सुरक्सा चैलेंज, अगर आप लोग उसे कोई पूछ ले, कि ये basically किस ministry के अंडर में आता है, तो ministry of housing and urban affair के अंडर में आता है, तो world 28 day जो है, वो 19 November को celebrate किया आता है, तो उसके साथ में इसको launch किया तो recently फिर से ये news में आ गया था, आगे बात कते है, champions के बारे में पूछ लिए क्या है, तो champions basically technology driven एक centralized control room है, जहाँ पर लोगों की problem को सुना जाएगा, और ministry of micro, small and medium enterprise जो है, उसके द्वारा ये platform launch किया गया, ये question recently अभी एक exam में पूछा गया था, बच्चे के दौरा paper मुझे सेंट किया गया था, exam का नाम याद नहीं आ रहा मुझे, जब मैंने वो paper देखा था, तो उसमें हाँ पर ये question पूछा गया था, ठीक है, तो ये मैं आप लोग का already cover कर चुक हूँ, तो यहाँ पर आप लोग देखते हैं, अगर आप लोग हिंदू वाली वीडियो जो discussion की आ थी, जिनके दोरा इरान nuclear deal sign किये गए थी, अभी हाँ पर जो इनका power जो है, वो अभी इबराहेम राइसी के पास में चले गी है, अभी इरान nuclear deal को लेकर भी काफी ज़्यादा controversy चल रही है, पी 5 प्लस 1 के दोरा वो deal sign किये थी, पी 5 में को है, पर्मनेंट 5 मेंबर हैं, जिसे डोनल्ड ट्रम्प आये, वो एग्रिमेंट से भाहर निकल गए, दिक्कत देखने को मिली, तो थब से लेके इरान और US से की बीच में बन नहीं रही है, और अब नए प्रेजिडेंट आगे हैं, उपर से hardliner है, यानिके जो असन रुआनिस आते हो थोड़े ठीक ठाक आदमी पर ये चीज़े प्रोवाइड करा देगी, तो ये काफी important रहा, इस तरीके से अगर देखेंगे तो, तो first city हाँ पर बनी हाँ पर भूमनेसवर, इसके बारे में आत रखेगा, important है पुडोसी देश के बारे में, मैनमार की आर्मी के दोरा, अभी हाँ पर, अपना जो आर्मी फिर election वगएरा कुछ करा जाएंगे, तब तक यही प्राइमिस्टर रहेंगे, जिनको बाते करनी है, वो इन से करें, वरना कोई बाते नहीं होगी, तो ये काफी important मुद्ध है हाँ पर सामने निकल करया, ठीक है, बाकी, ये यहाँ से question आप लोगा बन सकते हैं, अभी government के द इंदियाल उपादिया, इंस्टिटूट ओफ आर्केलोजी बोलते हैं, नोटा के अंदर, स्कूल ओफ आर्काइव स्टडी, आर्काइवल स्टडी, जो नैसनल जो आर्काइव अफ इंडिया, न्यू डेली के अंदर में, नैसनल रिसर्च लेटरी, कॉंजर्विशन ओफ उसको मिलाकर इंदियूर्षी सेट अप करने की बात की जा रही है, ठीक है, तो इसके चलते हैं यहांपर कैसे हमारी होटेज कलचर के बन सकते हैं, अगर आप लोगों से क्वेश्च लेट में, पूछे पर्वरनर के बीद में, पावर कौन-कौन से आर्टिकल में आती है, आती है और जो governor की हाथ में आती है वो article 161 के तहता थी है तो यह तो confusion नहीं होना जाए तो उसी के बारे में आगे बात करेंगे Supreme Court के दुआरा अभी हाँ पर governor जो हाँ पर सुप्रीम Court के दुआरा अभी हाँ पर बोला गया है governor of the state जो है वो छमादान दे सकता है including अगर on death row में कोई इनसान particular है तो यहाँ पर before 14 year of prisoner ठीक है तो यह भी एक category हाँ पर रखेगी है governor की जो power है partner की तो यहाँ पर बोल गया है कि code of criminal procedure के तहट है section 433 A के तहट अगर mandate बोले तो sentence जो है वो remittance only after 14 year jail अगर वो इनसान कर चुक है तो pardon उसको यहाँ पर governor की द्वारा भी यहाँ पर दिया जा सकता है ठीक है तो section जो था वो एक तरीके से आपर इसके अंदर चेह देखने को मिलेगी तो article याद रखेगा 161 है आपर actually जो governor की यहाँ पर pardoning power के बारे में बात करता है normally एक point में आप लोग यहाँ पर confusion हो सकता है पर लेकिन वो confusion नहीं होगा अगर उसको धंग से बतागर चला जाए तो बात यह है यहाँ पर कि बोला यह गया कि एक तो constitution में जो बाते दिख रखी है उसके इसाब से governor की power है और जो चीज़े हैं आप अभी लोग के हिसाब से है उसमें जो governor की power है तो constitution के हिसाब से powerful basically चीजों को follow किया जाएगा जो constitution के हिसाब से हैं और यहाँ पर अगर governor अपनी power अगर use करता है तो इसका मतलब governor use नहीं कर रहे है कहना मतलब यहाँ पर है एक तेक तरीके से वो state government यूज़ कर रही है, ठीक है, क्योंकि state government executive जो होती है, उसके हिसाब से एडवर एडवाइस से जो है, governor काम करता है, ठीक है, तो basic information है, आगे बात करते हैं, आपर जो ministry of culture है, उनके द्वारा unique program को celebrate करने की बात केगी, आज़ादी का अमरित मोहत सब, तो independence day, जो हमारे देश में celebrate किया गया, 15 अगस्त को, तो उसमें एक program ministry of culture के द्वारा इस्टार्ट किया गया, यह काफी important है, मैंने आप लोगो यह बताया भी था, nano magazine के अंदर भी, कि आप ल अगस्त को, तो यह initiative जो है, प्राइमिस्टर मोधी साब के द्वारा, अपनी जो मन की बात आया थी, उसमें इनके द्वारा यह बात बताई गए थी, यह एक तरीके से, लोगों को connect करने की कोशिस कीगी, ताकि जादे से जादे जादे लोगों को appreciation यहाँ पर मिल सके, तो य उसमें कई सारे मुद्धें हाँ पर सामने निकल कर आए, यहाँ पर सबसे पहले जो important चीजें हाँ पर बोलीगी, जिसका काफी जदा है, जो basically news में आप लोगों ने सुना भी होगा, यह है प्राइमिस्टर गती सकती master plan, इसे हम बोला गया कि 100 लाक रोड रुपे हाँ पर ख हमारी country में, और इसी के साथ में हाँ पर सैनिक स्कूल, जो लड़कियों के लिए खोला गया, वो भी अभी आप लोगों ने देखा, 75 वंदे भारत जो train है, उनको connect करने की बात कीगी, आने वाले 75 वीक के अंदर आजादी के अमृत मोसव को ध्यान में रखते हुए, इसी के साथ में जो important बात बोलेगी, वो बोलेगी rice fortification के लिए, यानि कि जो आज की date में हम लोग जो खासकर लोगों को खाना प्रोवाइड कराते हैं, जो हाँ पर direct benefit transfer के तरू, जो हाँ पर food security act के तरू जो खाना जाता है, उसमें rice लाएंगे fortification वाले, जिससे क्या रहेगा, उसमे साथ में एक तरीके से उच गुणवरत्ता वाले चावल आप लोगो देखने को मिलेगी, सैनिक जो स्कूल है यहाँ पर, यह सैनिक society के अंदर आता है, और सैनिक society जो है, मिनिश्टी ऑफ डिफेंस के अंदर आती है, यह basic information है, जब हमारी country में हम लोग आ जाती कि 75 सालगिरा salibate करने की बात करें, उसी के चलते हैं यहाँ पर कुछ और background information निकल करा रही है, यह है basically USA की side से, अभी USA के अंदर यहाँ पर इनके congress person या फिर जैसे हमारी country में member of parliament होते हैं, ऐसे आप लोग बोल सकते हैं, जो congress person जिनका नाम है Sir Maloney, ठीक है, Sir Maloney के द्वारा भी बोला गया, क कि अभी recently यह एक reintroduce करने जारा है legislation USA के house में, जैसे हमारी country में भारत रतन होता है, इसी तरीके से इनकी country में यहाँ पर congressional gold medal to the Mahatma Gandhi देने की बात की है, यह जैसे यहाँ पर बोलें ना कि हम लोग अपनी country का भारत रतन जो है, पता चला हम लोग किसी इनके president को दे दे, ठीक है More important मुद्ध है हाँ पर यह कि अगर यह हमारी country में इस तरीके से Mahatma Gandhi जी को दिया जाता है, तो first Indian बन जाएंगे यह हाँ पर इसको लेने वाले, तो यह काफी important point है, जो कि आप लोग को से confusion नहीं होना चाहिए, question बन जाए इसके बारे में direct भी तो आप लोग को पता होना चाह अब यह आप लोग को पता है, 15 अगस्त के बाद ही हाँ पर condition क्या निकल क्या है, जैसी 15 अगस्त हम लोग से लिबेर के रहते हैं दूसरे side में, अफगानिस्तान में तालिबान ने अपना control जमा लिया, तो तालिबान ने अपना control जमाया, पूरा जो तालिबान है, वो जो प्रोजेक्ट हमारे द्वारा अफगानिस्तान के अंदर चलाएगे हैं, वो यहाँ पर खत्रे में बढ़ गए हैं, और आगे चलकर एक पैपट गोर्मेंट चलेगी, जो की पागिस्तान और चाइना के control में रहेगी, जो की फिलाल अभी आप लोग देख भी रहे होंग ओपीम की खेती जिसको आप लोग अफ़ीम भी बोलते हैं, अब यहाँ पर अफगानिस्तान के साथ में जो international organization थी, वो सारे काम कर रहे थी, तो उन्होंने अपने सारे fund रोग दिये, माले यह WHO कोई काम कर रहे है, या world trade organization का कोई काम चल रहे है, या कोई UN का कोई काम चल रहे है, वो सारे हाँ पर इनके दोरा freeze कर देगे, सारे bank account, ठीक है, तो जैसे हाँ पर वो सारी चीज़े इनके दोरा बिल्कुल fix कर देगे, यहाँ पर एक तरीके से, कि अब इहाँ पर इनको पैसा नहीं मिलेगा, तो उसके चलते है पैसा कहां से आएगा, तो यह तो चाइना सा Thailand, Laos और Vietnam आता है, इधर से यहाँ पर अफिम की खेती करते हैं, तो इंडिया बीच में हो गया, तो यह हमारी country के लिए यह एक concern है, आने वाले time में, कि अफिम या फिर OPM, जिसको आप लोग बोल सकते हैं, हमारे देश में illegal तरीके से entry करती हैं नजर आएगी, तो इसके बार है, अभी report का एक single part आया, अभी हाँ पर आगे चलकर आप लोगो दो part इसके और देखने को मिलेंगे, इसका जो title दिया गया है, यह 6th assessment report यहाँ पर दिया गया है, जो कि basically हाँ पर बोला गया है, climate change 2021, physical science basis, तो यहाँ पर basically, जो दो remaining है, यह 2022 में देखने को मिलेंगे, अगर ब जो बात की जा रही है, conference of parties 26 की, तो इसके ओपर भी काफी ज़्यदा focus यहाँ पर दिया जा रहा है, ठीक है, तो यह अभी आप लोग इनके बारे में हलकी हलकी सी information रख सकते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर यह UK में आप लोग को देखने को मिले, तो यहाँ पर यह सारी चीज़ और आगे बढ़ेंगे, नीती आयोग के बारे बात की जा रही है, उसके द्वारा एक handbook issue की गई है, खासकार government और local bodies के लिए, जिसके तहत यहाँ पर changing network for electric vehicle, यानि एक तरीके से electric vehicle में हाँ पर काम करने की कोशिस की जा रही है, आप लोग को पता है, जैसे जैसे environment change हो रहा है वैसे वैसे इन मुद्दों पर भी change की जा रही है, तो अगर पूछे की handbook for electric vehicle, charging, charging infrastructure implementation जो है, वो jointly develop के जा रहे है, नीती आयोग, Ministry of Power, Department of Science, Bureau of Energy और World Resource Institute इंडिया के द्वारा, तो objective यह है कि किस तरीके से हम लोग अपनी country में, जो diesel और petrol से चलने वाले जो vehicle है, उनको हम लोग electric की विकल में जल्दी से जल्दी convert कर पाएंगे, तो यह है basic इसका परपज, तो इसके ओपर focus देने की बात यहाँ पर की जा रही है, तो काफी important है, कोई confusion यहाँ पर आप लोग को नहीं होना चाहिए, question अगर बन जाए तो mind में clarity रखनी है, ठीक है, आगे बात करते हैं, बेसिगली बात की on sustainable development goal के बारे में, तो sustainable development goal 2 है, वो zero hunger के बारे हैं, तो बोला यह गा, coronavirus के आने से काफी large scale पर भुकमरी बढ़ गई है, तो यहाँ रखेगा sustainable development goal जो है, वो दूसरा जो है, वो हिहाँ पर भुकमरी के बारे हैं, ठीक है, पहला घरीबी के बारे हैं बात करते तो यहाँ पर poverty elimination जो है वो पहले goal में आता है ठीक है इसी के साथ में health well being जो है तीसरे goal में आता है आप लोगो पता है fourth goal में education आता है पहले health फिर education फिर यहाँ पर आप लोगो drinking water with facility देखने को मिलेगी और इसी के साथ में हाँ पर total मिलाकर 17 sustainable development goal है तो sustainable development goal के बारे में अगर कोई पूछे तो confuse बिल्कुल नहीं होना है पांच यह नंबर पर gender equality आती है बागी climate change के बारे में बात करें तो तेरवा है चोधवा है यहाँ पर life below water यहाँ पर पंदरवा इसके बारे में बात करता है यह वो goal है जिसके उपर मैंने special video भी बना रखिये अगर confusion होगा तो उसको जा Olympian bat के बारे में तो Olympian bat के आए हैं यह बेसिकली एक चमगाधर है जो बेचारा start हुआ उड़ रहे हैं हाँ पर UK से London से basically और पहुच गया उड़ते उड़ते रसिया में रसिया में कहाँ पर पहुचा यह हो गया आपर पोस्को तो यहाँ पर पहुच गया रसिया के अंदर मे तो इसलिए इसका नाम जो है Olympian bat दिया गया तो यह भी recently news में था तो छोड़ी छोड़ी से ऐसी कोई अगर वन डे टाइप के exam में कोई question कूछ ले तो आप लोग confusion नियोनायर कहां से बन गया ठीक है तो इस तरीके से इसके बारे में याद रख सकते हैं बाकी आपर बात की ज आधी वाले जो हैं वो इस एरिया में काम नहीं करते थे तो पहली बार इस एरिया में आये हैं एक तो environment friendly आप लोग को देखने को मिलेंगे और cost effective है 100% environment friendly और सस्ते भी है use and throw वाले item है आप लोग आराम से इनको use करकर throw कर सकते हो new bone baby जो 2 साल तक कभी उसके लिए हाँपर एक शांदार fiber का use करके ये कबड़े बनाएगे ताकि उसकी जो एक तरीके से नहीं बहुत ही soft इसकी नोती है बच्चेगी उसके उपर इसका negative impact नहीं पड़े तो उसके चलते हैं यहाँपर इन जो यहाँपर यहाँपर यह hotel वगएरा hospital वगएरा या फिर worship की जो जगए यानि क यह सारा काम करता है KVIC तो confusion आप लोगों को नहीं होना है EPFO का paper आया तो आप लोगों से पहली scheme के बारे पूछा गया तो इस तरीके से question बन जाते हैं यहाँपर इसके बारे में आप लोग चीज़े याद रखेगा परधान मंतरी उजवला योजना यह है basically हमारी country में एक scheme जो की जो लोगों को cylinder प्रोवाइड कराने की बात की एक उजाला योजना है तो उजवला और उजवला को confuse मत करना उजवला योजना जो LED वाली है यानिके electricity से लिटेड है और यह किस से लिटेड है यह है basically cylinder से लिटेड है ठीक है तो उजवला योजना तो यह important है यह जो प् connection प्रोवाइड कराएगे ताकि indoor pollution से उनका पेचा चुड़ सके तो परधान मंतरी साब के द्वारा अभी हाँ पर इसका second version launch किया गया उत्तर परदेश के जो मुहाबा एरिया से तो उसके वज़े से फिर से यह news में आगी तो यह जो scheme है basically इसके वारे मागर बात करें पहला version 2016 में launch किया गया जो मैंने भी आप लोग बताया उस time पर बोला गया था 5 क्रोड सिलेंडर जो है वो लोगों को provide करा जाएगे पर लेकिन वो जल्दी ही achieve कर ले तो फिर इसको 7 क्रोड कर दिया बढ़ाकर 7 क्रोड भी अचीव हो गया तो फिर 8 क्रोड कर दिया इसको लेकर आ वोगी कि सबसे important बात तो पहली scheme जो चलाएगी तो पहली हाँ पर क्या था एक तरी परत्यक्स हस्तांतरन यह एक तरीग से lab बोला गया परत्यक्स हस्तांतरन lab का मतलब क्या है यानि कि जिस इनसान के लिए हाँ पर यह scheme चलाए गए है उसी इनसान तक कौश नहीं है काला सोदे में इसको launch किया गया ताकि जो ghost connection है यारी कि जो जूटे connection है जो खासकर उल्टीचदी हरकते करकर connection ले रखे हैं जो कि below party line के अंदर नहीं आते हैं फिर भी connection ले रखे हैं उन सब को identify किया गया और यहां पर यह scheme सामने निकल कर आई तो यह basic information है EPFO के अंदर इसी से little question आप लोग से बन गया था ठीक है तो confused नहीं होंगे तो आप लोग question को attempt कर लेंगे basically mind make clarity अगर topic को लेकर रहेगी तो इसलिए बोलता हूं कभी भी चीजों को लेकर confused नहीं होना है जितना ज़्यादा clear रख सकते हैं उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा चीजों को लेकर ठीक है आगे चलते हैं अभी next जो news आप लोगों को देखने को मिल रही हैं आपर यह basically बात किजा रही है कई सारी country के दौरा अभी हाँ पर zero emission के बारें बात कहीं तो अलग-अलग question बन जाएगा यहाँ पर fit 455 यहाँ पर यह किसका basically प्लान है तो यह European Union का है ठीक है तो carbon neutral बनने की बात कि जारी है तो European Union से lead है चाइना का क्या target है उनका 2060 तक का net zero का target है यहाँ पर 2030 तक peak पर पहुंचेंगे फिर यहाँ पर यह नीचे होना start हो जाएगे अभी एक report भी आई एक blue book on climate change in China 2021 यह publish की गई यहाँ पर Chinese जो यहाँ पर metropolitan administration है उसके दौरा इनके दौरा बोला गया 1961 से लेके 2020 में चाइना के अंदर precipitation जो है बारी जो है काफी ज़्यादा बढ़ गई है तो climate change का काफी huge impact चाइना के अंदर देखने को मिल रहा है तो यह चाइना के बारे में important information होगी बाखी international energy agency के दौरा भी एक release की गई हाँ पर report जिसके बारे में याद रखेगा net zero emission roadmap तो इसमें net zero by 2050 यह इनके दौरा target रखा गया एक और है यहाँ पर जो कि Oxfam International के दौरा पब्लिस की गई है इसको बल गए tightening the net तो यह भी एक यहाँ पर चीज़े देखने को मिली तो यह सारी report जो है मैंने कुछ जो recently अभी हुई यह सारी एक जगे इखटी कर दी कि अगर कोई question आप लोगों से इनसे पूछ ले तो आप सारी चीज़े एक जगे इखटी आप लोगों मिल जाए ठीक है तो यह होगी basic information आगे चलते हैं यूज जो हैं पर union आयूस मिनिस्ट्रे उनके दौरा इस्टेबिस करने के लिए first biobank तो first biobank यहाँ पर यह बेसिकली कहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा तो आयूर graduate, doctorate की जो हैं आपर degree देखने को मिलेगी आयूरवेदा के फिल्ड में research development के जाएगा कैसे drug develop कर सकते हैं आयूरवेदा के फिल्ड में standard quality control कर सकते हैं safety evaluation कर सकते हैं scientific validation हो सकता है आयूरवेदिक medicine का अभी recently हाँ पर जो helopathic होते हैं यानि कि जो normal दवाई आप लोग खाते हैं अंग्रेजी दवाई बोलते हैं और आयूरवेदा जो होते हैं उनके बीच में रसा कसी चल गई तो दोनों के बीच में controversy कई सारे article भी आप लोग ने देखे हिंदियो news paper के आगे मिने अंदर discuss किये थे आप लोगों से तो वो सारी चीज़े आप लोग यहाँ पर समझ सकते हैं ठीक है तो basic चीज़े हैं question मन जाए तो confused नहीं होना ठीक है आगे बात कते हैं इंडिया के दौ जो releases flag है यहाँ पर यह अभी इनके दौरा गुरु दौरा जो हाँ पर थाला साहिब यह basically कहाँ पर था तो चिमकनी इन पक्ताई यह प्रोविंस है अफगानिस्तान के अंदर तो तालिबान जैसे ही वहाँ पावर मया उनके दौरा उल्टी सीधी हरकते करनी स्टार्ट कर द ठीक है तो यह particular एक glacier है जो आप लोगों से पूछा जा सकता है कहाँ पर है तो यह जसकर range जो है basically वहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलेगा तो यह अभी पीछे हरता जा रहा है यानि कि अभी हाँ पर एक research की गई 2015 से start की गई थी इनके दौरा रिसर्च वारिया scale पर temperature बढ़ने की वैसे बरफ पिंगल कर नीचे उतर रहा है तो इसके चलते जो बहार जहाँ परक से ढखे रहते थे हो मेसा वह भी बरफ खतम होता जा रहा है तो यह बाते हैं पर बोलेगी तो यह सोचने वाले बुद्धे हैं आने वाले टाइम में बहुत सारी ऐसी दिक जिसका नाम दिया गया उजुवल अभियान तो उजुवल जो अभियान है आपर यह यह बेसिकली एक तरीके से वर्चौल प्लेट्फोर्म है जो की सपोर्ट करेगा ट्रेन करेगा जो असाम के अंदर आर्टीशन है जो कड़ाई बनाएगा काम करते हैं हातों से तो उसके चलते हैं उनको सपोर्ट करने की बात की जा रहे हैं ओ इनजीशी के द्वारा और आजादी कामरेत महुत सा हम लोग सेलिबेट करी रहे हैं तो उसी का पार्ट बनाकर बेसिकली इसको देखा जा रहे हैं तो कन्फ्यूज आप लोग नहीं होना इसके बारे में अगर इस तर आपर तो इसके चलते हैं आपर बेसिकली जो सैड्यूल कास्ट है बेकवर्ड कम्मुनिटी है सफाई करमचारी है उनके लिए कैसे स्किल प्रोवाइड करानी है तो दक्सता का मतलब इसकील होता है ना तो मिनिश्टी ओफ सोचल जिस्टिस का पहल तो याद रखेगा यह द बेसिकली बात की जारी है दो मुद्दो के बारे में देखे होता क्या है हमारी कंट्री में अगर पुलिस होती है कई बार पकड़ लेती है पकड़ कर लोगों को जेल में डाल देती है तो बोला यह जा रहा है कि अगर ऐसे ही आप लोग लोगों को जेल में डाल दोगे बिन गया वह ऐंयोग उसको ही, पन्वादी बटन का रही है इना, आप न से सण learnt हो और यहाद आप से प्यार करते है, अब यहाँ पर लड़की की सादी करने ही घरवाले तब तक लड़के को क्या किया उसको जेल में बंद करवा जब तक ये साधी निप्टे हैं आपा तो ये प्रिवेंटिव होगे इस तरीके समझ लेजेगा ठीक है तो ये एक साधान सा उदान है जो आप लोग सारे कोरिलेट कर पाएंगे और प्रिवेंटिव क्या हो गया जब उसने आकर हमापर उल्टा सीधी हरकते कर दी कुछ दंगा मचा दिया हमापर उठागे उसको जेल में डाल दिया कोट की करवाई कर आकर तो ये दिक्कते होगे ठीक है तो इस तरीके से ये दो हैं इनके बारे में याद रखेगा जब बात करता है कि ऐसे भी चीज़े नहीं होनी चीए तो ये भी एक बेसिक यहाँ पर बन जाती है ठीक है एक काफी इंपोटेंट निउस यहाँ पर रही बेसिकली गूगल पे यहाँ पर trend होगी यहाँ पर जब Google के अंदर डोडल के अंदर इसको दिखाया गया तो यहाँ पर बात की जा रही है सरला ठकुराल सरला ठकुराल जो हमारी country की पहली woman pilot थी यह important question याद रखेगा first Indian woman pilot थी यहाँ पर यह और basically हाँ पर इनकी जो बर्थ एनवर्सी थी 107 वी बर्थ एनवर्सी जब सैलिबेट के गई तो Google के द्वारे हाँ पर दिखाया गया तो सरला जो ठकुराल है यहाँ पर तो इनके बारे बात के तो first Indian woman flying aircraft यह बोन हुई थी 1914 में और इनके द्वारा जो license लिया गया आईडिया आप लोग रख सकते हैं confusion नहीं होना चाहिए Indian Space Research Organization के द्वारा अभी हाँ पर basically भुटान का सैटलाइट यहाँ पर launch करने की बात की ठीक है तो यह अगर पूछ ले हाँ पर इसके बारे में तो INS2B सैटलाइट जो है भुटान का सैटलाइट है तो इसके चलते हैं चार भुटानी जो यहाँ पर इंजीनिर है इसरो के द्वारा उनको ट्रेन के जा रहा है यूर राउ सैटलाइट सैंटर जो की बैंगलूर के अंदर है करनाटका के अंदर तो यह भी चीज़े देखने को मिली इसी के चलते हैं अगर बात करें इंडिया और जो भुटान है उनकी इंगेजमेंट है काफी अच्छे लेवल पर अर्थ स्टेशन 4 साउथ एशा सैटलाइट यहाँ पर इन्योग्रेट किया था थिंपू में भुटान के अंदर हमारी केंट्री के प्राइमिस्टर साब 2019 पर भुटान की विजिट पर भी गए थे तो यह हैं यहाँ पर इंडिया और भुटान के सैंटिफिक रिलिशन के वारे में अगर कोश्चन बने तो आप लोग उसे कन्फूजन नहीं होना चाहिए माइन में जितनी किलाटी रहेगी उतने ही चीजे लंबे समय तक आप लोग याद रख पाएंगे ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर बात की जारी है यूनियन जो हैल्थ मिनिश्टी है उसके बारे में उसके दोरा 27% परसेंट रिजर्विशन अधर बैकवर्ड क्लासिस के लिए दिया गया बिसिकली आज की डेट में आगर आप लोग देखिए एजुकेशनल और खासकर जो जोब है उनमें अलग-अलग रिजर्विशन आप लोग को देखने को मिलते है नॉर्मली के जगए ठीक है जिसे कि 10% कोटा दिया गया जो एक्कोनोमिकली वीकर सेक्षन है उसके लिए अब यहाँ पर हम लोग बात करें ओल इंडिया कोटा के बारे में ओल इंडिया कोटा जो इंडिडियूस किया गया था यह 1906 में इंडिडियूस किया गया था सुप्रीम कोट की डिरेक्शन के बाद में domicile free merit based opportunity student को मिलनी चाहिए अगर एक राज्य से दूसरे राज्य में जाकर वो education लेना चाहता है खासकर medical college के अंदर बात के गई तो यहाँ पर 15% जो है यहाँ पर जो UGC seat और 50% PG seat यहाँ पर government medical college के अंदर यहाँ बाते देखने को मिले कि हाँ पर किस तरीके से होना चाहिए यह इनको एक तरीके से comprise करती थी पर लेकिन 2007 में क्या हुआ यहाँ पर अभेनात versus University of Delhi and others का case आया Supreme Court के द्वारा बोलागे कि 15% for schedule cast और 7% for schedule tribe की seat जो है वो यहाँ पर उनको basically मिलनी चाहिए किसी भी राजे के अंदर जाते हैं 2007 तक यहाँ पर no reservation for old India quota medical admission पर भी फिल उसके आगे हाँ पर चीज़े जो है add होना start होगी अभी जो हाँ पर other backward classes के लिए 27% जो quota है उसमें भी इसको add कर दिया गया है old lady हाँ पर schedule cast और schedule tribe के लिए add कर चुके थे तो अभी इसलिए यहाँ पर यह news में आ गया समय में आ गया quota पहले दिया जा चुका था दूसरा अभी हाँ पर other backward classes के लिए भी allow किया गया है ठीक है women and child development जो मिनिश्टिय उसके द्वारा 9.2 lakh जो children है बोला गया इसके चलते हैं हाँ पर आज की date में हाँ पर दिक्कत में देखने को मिलते हैं severe acute malnutrition practice आप वो एक तरिये mal nurse देखने को मिले गया है निके इनके अंदर जो एक proportion के सिकार यह हो गया है और सबसे ज़्याद है कहाँ पर है उत्तर प्रदेश में और दूसरे नंबर पर है बिहार में तो बीमारू इस्टेट भी जिनको कई बार बोला जाता है तो हाँ पर आप लोग काफी ज़्यादे दिक्कती देखने को मिल जाती है तो इसके चलते हैं हाँ पर काम करने की काफी ज़्यादे जूरत है तो basic information है question कई बार बन जाते हैं अगर answer writing के भी बारे में कुछ आता है लिखने के लिए तो हाँ पर भी आप लोग इसको use कर सकते हैं SEC चीज़ आप लोग उसे पूछ लिया जाती है आगे चलते हैं हाँ पर बंगलादेश और इंडिया जो है उनके द्वारा मिलकर अभी रेल रूट ओपन किया गए हाँ पर basically कई सारे रेल रूट ओपन करने की बात की जा रहे है क्योंकि बंगलादेश एक टाइम पर अपने ही कंट्री का पार्ट हुआ करता था आगे बंगलादेश एक अलग कंट्री बन चुक है 1971 की वोर के बाद में हाँ पर पहले इसको इस्ट पाकिस्तान बुलायता था ठीक है तो इस तरीके से देख सकते हैं आज की रेट में हाँ पर चीज़े चेंज हो चुके है तो अब यहाँ पर यह बंगलादेश हो चुक है बंगलादेश हमारी कंट्री का सबसे बड़ा बोर्डर टच करता है यह याद रखेगा तो अलग-अलग जो यहाँ पर यह लिंक है जो दिखाए गए हैं आप लोग को मैप के अंदर में इनको ओपन करने की बात की जारी है फिर से तो यहाँ पर अभी बात की जारी हल्दी तो यहाँ पर इसको भी ओपन करने की बात की गई है इसके चलते हैं यहाँ पर यह लग-अलग रूट अगर ओपन हो जाता है इंडिया और बंगलादेश के बीच में तो कनेक्टिवटी बड़ेगी और इससे बंगलादेश को भी फायदा होगा और अपनी कंट्री को भी क चाइना की गंधी हरकतों को देखते हुए यहाँ पर यह स्टेप भी उठाय जारहे हैं ऐसा ही बोल सकते हैं क्योंकि चायना जैसी हरकते कर रहा है तो कितना भी गिल सकता है उसके ओपर ट्रस्ट करना जो है वो खत्रे से खाली नहीं होगा तो इसलिए यह स्टेप उठाय कुछ नहीं करने है तो अस तरीके से आप लोग बोल सकते हैं तो SBI के दौरा है यहाँ पर यह offer किया रहा है platform जिसके चलते हैं सारी चीज़े आप लोग को देखने को मिल जाती है Ministry of Social यो नो अगर पूछे तो याद रहना यह SBI का है Ministry of Social Justice के दौरा अभी हाँ पर formulate कियेगी इसके जिनका बेसिकली नाम दिया गया इसका आई मीसा यानि कि Information, Monitoring, Evaluation और Social Audit यह क्या है यहाँ पर यह बेसिकली जैसे महात्मा गांदी National Rural Employment Guarantee Act है तो Social Audit क्या होता है जिसे कि मालिय जह आप लोगे महले में कोई सड़क बन रही है अगर आप लोगे महले में सड़क बन रही है और उस सड़क को वो बनाने वाला Contraorama लेकिन आप लोग बोले कि जो कर रहा है करने तो मैं क्यों बोलू तो Social Audit मतलब Society भी इंक्लूड होने लगे उसके अंदर तो महात्मा गांधी National Rural Employment Guarantee Act जो था इसके अंदर पहली बार Social Audit हमारी कंट्री में किया गया ग्राम सबा के दौरा तो आई जो मीसा हैं यहां पर यह scheme जो है इसे मोलने रहे हैं कि Social Audit to be Conducted for all the scheme of all the scheme of department जो स्टार्ट की गए हाँ पर तो इसके चलते हैं पर Social Audit के थुरू यह सही रहता है क्या सही है और क्या ग्रत है खासका Rural Penchati राज सिस्टम के अंदर यहां पर इसको implement करने की बात की गी तो काफी ज़्यदे जरूरी और important मुद्धे हाँ पर हो जाते हैं ऐसे ऐसे आगे चलते हैं पर Prime Minister Modi साब के दौरा congratulate किया गया Indian Navy को कोच्ची सिप्याड जो limited उसको क्योंकि उनके दौरा Indian First Indigenous Aircraft जो था Vikrant यह अभी include किया गया Vikrant हम लोग ने फिर से नाम रख जया इससे पहले Vikrant जो था है हाँ पर यह यह हाँ पर 1961 से लेकर 1996 तक काम किया उसके बाद में रिटार कर दिया तो उसी को फिर से नाम यहाँ पर दिया गया है पुनर जागरन कर गया ऐसा बोल सकते हैं तो छोड़ी सी बात है पर लेकिन important होगा defense की तयारी कर रहे है तो question बन सकता है थोड़ा सा speed हो सकता है आप लोगो ज़्यादा लगे कई बार आप लोग क्या किया किजिए आप लोगो जब भी ज़्यादा लगिया फिर कम लगे तो youtube में option होता है आप लोग जाकर setting में change कर सकते हैं ठीक है speed बढ़ा और घटा सकते हैं अपनी आपशक्ता के इसाब से जैसा आप लोगो समझ में आता है तो confuse मत होना ठीक है union cabinet के दोरा अभी approve किया गया 1023 के करीब fast है court हमारी country होने चाहिए जिसमें आपर 389 जो है उनके अंदर POCSO court होने चाहिए आपर जो कि बच्चों के लिए हाँ पर ध्यान देंगे और यह centrally sponsored इसकीम थे यानि के center और जो state है मिलकर काम करेंगे ठीक है तो fund जो हाँ से निकल कर आया वो निर्भिया fund से हाँ आपर share किया गया अपना share आगे चलते हैं आपर government of India के दोरे हाँ पर पहला step उठाया गया जिसके चलते हैं आपर retrospective tax लगाने की बात ही retrospective tax क्या होता है यानि कि पीछे जाकर tax लगा दिना माली आज कोई low pass किया गया 2021 में या फिर 2022 में कोई low pass किया गया अब वो जो low pass किया गया है हाँ पर वो low अगर आगे चलकर पदा चला दोजार चोबिस के अंदर में किया यह जो 2022 में किस में low pass किया था उसमें यह दिक्कत रह गई है ठीक है तो उसका लोग फाइदा उठा रहे है पर लेकिन इसके बीच में कोई कमपनी आई 2023 में तो 2023 में कमपनी आई वो तुमें बोला किया यह तो low थी कि इस तरीके से हम लोग काम करेंगे तो उसने काम करने स्टार्ट कर दिया अब गवर्मेंट बोलने लागे कि 2022 में यह 21 में जो low बनाय गया था उसके अंदर change करेंगे और उसी दिन से implement के जाएगा यह सारे change यह अगर कोई tax चोरी करा है तो उस दिन से ही pay करेगा अब यह जो company हाँ पर आ गी है यह तो उस time पर उस low के इसाफ साहिती अब इनके द्वारा बोल जाएगा कि पीछे जाकर tax लगाएगे अब इसके साथ में तो धोका होगी एक तरीके से ऐसे देखा जाए तो तो यह बात है होती है तो retrospective tax जो है कई बार business को एक तरीके से घटा देता है तो Vooda phone और carrying energy वाला जो case है वो काफी लंब है यहाँ पर government को झेलना पड़ गया जिसमें government दोनों case यहाँ पर हार गई ठीक है तो उसके चलते हैं यहाँ पर basically investment climate को बढ़ाने के लिए ease of doing business करने के लिए retrospective test को यहाँ पर हटाने की बात किए अभी government के द्वारा ताकि यहाँ पर यह जो पहली government के द्वारा implement किया गया था उससे पेजा चुड़ सके ठीक है तो यह है इसके बारे बेसिक information आगे चलते हैं यहाँ पर food and agriculture organization जो है and इसके साथ में world food program जो है उनके द्वारा release किया जाती है एक report जिसको बोलते हैं hunger hot sport तो यहाँ पर यह अभी देखने को मिला काफी लार्जिस के लिपर utopia media medagascar यहाँ पर world में new hunger alert hot sport निकल कर सामने आएं जिसके चलते दिक्कते काफी जाते देखने को मिली तो यह basic information होगा इसके बारे में तो confuse आना बिल्कुल भी नहीं है next यहाँ पर काफी ज़द है news में थी जो basically dissolve oxygen आप लोग को देखने को मिलेगा उसकी quantity काफी बेकार हो चुके तो water की quality यहाँ पर तो इसके BOD के waste पर निकाली जाती है तो यहाँ पर अगर 1 से 2 हैं आपर यहाँ लेवन इन मिलीग्राम पर लिटर यहाँ अगर यहाँ पर यह इतने मिलीग्राम पर लिटर के इसाब से रहेगा तो यह good quality है 3 से 5 होगे तो fair है 6 से 9 होगे तो poor है और यह 100 से उपर चला गया तो काफी ज़दा poor देखने को मिल जाती है सब्द क्या है यहाँ पर BOD को बोलते है biological oxygen demand ठीक है तो फिर यहाँ पर dissolve oxygen की कमी हो जाती है तो यह दिक्कत है निकल कर सामने आती है तो यह इसके वैसे यह news में था ठीक है तो confusion नहीं रखना है किसी भी तरीके से आगे चलते हैं next news के और वहाँ पर आप लोग को और भी कही सारी चाहिए देखने को मिले गया तो इनके द्वारा Olympic game के अंदर बोला गया 2018 में जो Olympic game होंगे Los Angeles के अंदर तो हाँ पर हम लोग चाहते है कि इसको include के जाए किर्केट को आप लोग यह बताना है 2024 में गेम कहां पर होंगे यह आप लोग बताए ठीक है तो यहाँ पहले कभी किर्केट जो है जी हाँ बिलकुल किर्केट जो था only हाँ पर once Olympic का पाढ़ रहा 1900 में ठीक है तो 1900 जो है यहाँ पर इसमें पाढ़ रहा जब Paris के अंदर Olympic होई थे वहाँ पर और France और Great Britain के बीच में हाँ पर match किला गया था तो अभी हाँ पर बात करें तो 128 साल बाद यहाँ पर बोला गया 2028 में फिर से इनको include करके चला जाए Birmingham जो UK के अंदर यहाँ पर 2028 में Commonwealth गेम होने वाले है वहाँ पर किर्केट को include करने की बात की गया है तो इसी के चलते आगे बोला जा रहा है कि Olympic में भी इसको include करके चला जाए ठीक है तो यह है इसके बारे basic information आगे चलते हैं यहाँ पर बेसिकली जो Union Minister of State Independent चार Science and Tech है उनके द्वारा बोला गया हमारी country में basically project है जिसको बोलते है Deep Ocean Vision Deep Ocean Vision के लिए यहाँ पर पहल तो किसके अंदर यह project है तो Ministry of Earth Science के अंदर है दूसरी important बात यहाँ पर और मिलकर कौन काम कर रही है तो Science and Technology भी हाँ पर काम कर रही है Ministry तो कितना पैसा दिया गया है लगबख 4000 क्रोड यहाँ पर दिया गया है इसको start किया जाएगा अभी इसी साल के बाद में तो यहाँ पर आप लोगो देखने को में लगगा कि जमीन के नीचे से जाकर यहाँ पर यहाँ पर poly metallic यह नियोडूल निकालते हैं जिसके अंदर से कई सारे आइटम निकल कर आते हैं तो जमीन सत्य पर जाकर तो लगबख 6000 मीटर याँ के 6 किलोमेटर लगबख नीचे तक जाकर यहाँ पर चीजों को यह निकालेंगे तो उसके चलते हैं आपर यह चीजे news में हो जाती है तो basic information है पता होना चीज चल क्या रहा यह एक important news है आपर आप लोगे कई सारे question बन जाएंगे थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा हमारी country में 102 constitution amendment किया गया 2018 में तो article 33, 338B और 342A यह include किया गया after article 342 के ठीक है तो यहाँ पर article 338B में जो है basically तो national commission for backward classes है ठीक है तो इसकी structure rate duty वगएरा उस सारी चीजे है यहाँ पर यह president को power दिता है गवर्नर के साथ में consult करके socially और educationalally backward community जो है उसको यहाँ पर reservation provide करा जाए यहाँ पावर ओफ reservation जो है वो president के हाथ में दे दी गई थी यहाँ पर जब यह amendment किया गया 2018 में तो इसके चलते जब मराठा community के द्वारा reservation देने की बात की गई तो यहाँ पर basically मुद्दा ही आ गया कि state government को तो हाथ में power ही नहीं है यह तो हाँ पर president के हाथ में power है तो उसी को change करने के लिए पारलेमेंट में अभी हाँ पर basically bill निकाल कर लाएगे तो article 366 16C है जो 26C है और article 338 B9 है इसके अंदर बोला गए हाँ पर कि state list के अंदर basically reservation का मुद्दा आता है तो supreme court judgment के बाद में हाँ पर चीज़े जो थी वो थोड़ा सा अलग direction में निकल करा है और फिर बोला गए socially और educationally backward community अगर कोई है तो यह state list के अंदर आता है तो president से निकाल कर यहाँ पर यह governor के अंदर लाना चाहिए और article 15 और article 16 जो होते है यह हाँ पर state के अंदर identify करते हैं कि socially और educational backward community होने और उनको reservation मिलना चाहिए तो यानि कि जो governor के हाथ में power होनी चाहिए थी और president power utilize कर रहा है तो उसी के चलते चीजों को change करने की बात किएगे जिसके वैसे यह news में आ गया था ठीक है तो confusion नहीं रखना है किसी भी तरीके से mind में जितनी क्लाटी रहेगी उतना ही ज्यादा बैठरीन है ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर काजी रंगा नेसल पाक के बारे बात की जारी है तो पहला यह हमारी country में काजी रंगा पहला नेसल पाक बन गया है जहाँ पर satellite phone यूज किएगे satellite phone बेसिकली यूज करने का फाइदा क्या रहता है normal phone के network नहीं देखने को मिलेंगे satellite यूज कियाता है तो इससे क्या रहता है कोई मालेज है हमाँ पर कोई illegal तरीके से उल्टी सीधी हरकते कर रहा है forest में जंगल में यहाँ पर पसो को मार रहा है फिर पेड़ पोते काट रहा है तो यहाँ पर उनके तो network खतम हो जाएगे अपने दोस्तों की help नहीं कर पाएंगे निकल नहीं पाएंगे पर अगर यहाँ पर इनकों पता लग गया तो अगर पुलिस वाले जो यहाँ पर रहते हैं security वाले वो अपनी team को बला सकते है और इनको पगड़ सकते है तो यह काफी important है low enforcement जो यहाँ पर focus करने के लिए काम किया गया अगर बात करें नेसल पार्क डिकलेर किया काजी रंगा को 1974 में इसी के साथ में Tiger Reserve यहाँ पर 2007 में डिकलेर किया गया यूनियस को World Heritage Site भी है आपर यह 1985 में देखने को मिला important bird area और bird life जो है वो भी आप लोगों को देखने को मिला गया आप और world most one horn rhinos यानि कि एक सींग के गैंडे सबसे ज़्यादा कहीं पर है तो वह है इसके अंदर में तो कई सारे question पहले भी पूछे जा चुके हैं यहां से और आगे भी पूछे जाए तो confused मत हो ना आसाम के बारे में बात कर रहे हैं ठीक है आगे चलते हैं नेशनल कमिशन फोर प्रोडेक्शन ओफ राइट अफ दचाइल्ड तो यहां पर यह नेशनल वाइड अभी यहां पर यह काम किया गया कैसे यहां पर खासकर जो माइनुर्टी स्कूल है देखिए आज की रेड में हमारी केंट्री में अभी मैंने आप लोगों से बात कि आर्टिकल 15 के बारे में ठीक है आर्टिकल 16 के बारे में तो यहां पर सोचली और एजुकेशनली बेकवर्ड कम्यूटी को देखा जाता है तो यहां पर एक तो है आर्टिकल 15 ठीक है और यह की साथ में आर्टिकल 21 आर्टिकल 21 यह क्या है यहां पर यह बेसिकली फ्री और कम्पलसरी एजुकेशन के बारे में बात करते हैं छैसे लेके 14 साल के बच्चों के लिए यह आर्टिकल 21 बात करते हैं अब यहां पर माह लि देख लीजे, एक सेट न है, यहां पर आप लोग देखिए, तो right to equality के बारे में बात करते हैं, तो इसके अन्दर article 15 आप लोग का आ जाते है, तो इस तरीके से अगर right to equality के बारे में बात करते हैं, तो right to equality का मतलब यहां कि चाहे कोई ता क्योंना अगर कोई पढ़ना चाहते है बच्चा तो उसको आप लोग पढ़ाईए लेकिन दूसरा मुद्ध है हाँ पर यह भी आता है कि बच्चों को आप लोग पढ़ा लेते हैं पर लेकिन यहाँ पर जो माइनोटी वाले यहाँ पर आया 2005 इसी के साथ में यहाँ पर जो मिश्टी ओ फूमेन चैल डॉलपमेंट यहाँ पर इसको एड्मिस्टर कंट्रोल करती है तो यह कुछ बेसिक बात है थी आई होफ कि आप लोग के माइन में किलार्टी आई होगी ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर यह प्रोज यहाँ पर सूखा पड़ावा आप लोगों को नजर आएगा होँ पर बैंबो यानिके बास की खेती करने की बात की तो अभी खादी आई वाले रीजन भी इसको इंप्लिमेंट किया गया तो बैंबो करका बोल्ड जो है आपर यह बोल्ड प्रोजेट है बेसिकली कवी आई चलते हैं यहाँ पर ministry of commerce industry के बारे बात की जा रही है तो national intellectual poverty award 2020 उसके बारे बात की जा रही है तो अगर पूछे कि national जो यहाँ पर इंटेलेक्च्वल पोपरटी आवोड जो है किसके दोरा जयता है commerce industry धिक है यहा पर बात करिए तो global innovation index 48 तो हाँ पर 2020 में हाँ पर हमारी rank दे question पहले ही बन चुक है और अगर आगे भी बन जाए तो आप लोग confused नहीं होना है ठीक है तो ऐसे question आप लोगों से कई बार पूछ लिए जाते हैं directly तो basic information आगर इनके बारे में idea जरूर रखेगा अगर इस तरह है कोई question बन जाए तो ठीक है मुंबई में इसका head office है वैसे डेहली भॉपाल बेंगरोल कोरकता मुंबई और गौहाटी में इसके regional office भी आप लोग को देखने को मिल जाएंगे ministry of microwave small है medium enterprise के अंदर में आती है और यहाँ पर कौन है इसके chairperson यह आप लोगों को बताना है ठीक है तो यह basic information होगी तो basically confusion आना नहीं है normally सूखा पढ़ना यह सब चीज़ा आप लोग अपनी country में देखने को मलती है पर ऐसा नहीं है अभी हाँ पर बात की जारी है Colorado तो Colorado जो river है वो कहाँ पर है वो USA के अंदर में बोला गया Colorado river के basin में पानी की कमी होने की वैसे आसपास वाले reason में हाँ पर सूखा पढ़ सकता है USA के अंदर में तो यह basically बोला गया आने वाले महीनों में 2021 में तो इसके चलते हैं यहाँ पर जो upper basin है और जो lower basin है आपर तो इस वाले एरे में बोला गया कि हाँ पर दिक्कते देखने को मल सकती है Colorado river की वज़े से जो पानी कम है तो यह basic information होगे इसके बारे में तो confusion नहीं है आगे चलते हैं यहाँ पर basically अगर बात करें आज की डेट में यहाँ पर coal ministry के बारे में तो coal ministry के दौरा अभी हाँ पर go green की बात की जा रही है वैसे तो coal निकाला जाता है पर coal निकालने के बाद में इनकी एक responsibility भी बनती है कि थोड़ा सा environment को भी सुधारा जाए तो go green के चलते हैं इनके दौरा 2385 hectare area में bio यहाँ पर इनके दौरा बात की जा रही है reclamation ठीक है कि ministry of coal निन ऐसे काम करेगी यहाँ पर पेड़ पहते लगाने का तो यह कर रही है तो bio remediation बोला गया है basically bio treatment यहाँ पर bio reclamation यहाँ पर reclamation इसी के साथ में bio restoration यह सारे एक ही सब्द हैं जिसके चलते हैं यहाँ पर जो environment natural तरीके से यहाँ पर जो दिक्कते को कम करने की कोसिस की जाती है तो उसको यहाँ पर यह बोलते है ठीक है तो confusion आप लोग को नहीं रखना है यहाँ पर natural तरीके से जो सुद्यों को कम करना आप लोग बोल सकते हैं अगर बात करें यहाँ पर अटल innovation mission जिसको aim बोला गया और नीती आयोग collaborate करें यहाँ पर law foundation dissolved system के साथ में ठीक है तो इनके चलते हैं यहाँ पर launch किया गया student entrepreneurship program SEP 3.0 जिसको बोला गया तो young innovator जो थे अटल tinkering lab के तहत यहाँ पर आगे चीजों को लेकर चलने की बात कीगी तो theme के हैं यहाँ पर? theme है यहाँ पर made in 3D seed the future entrepreneur program तो एक तरीक से future के जो entrepreneur businessmen आ रहे हैं उनके लिए 20 बोने की कोसिस की जा रही है खासकर school level से ही तो sixth standard से यहाँ पर जो student है वो teacher जो है उनको एक साथ में लेकर चला जाएगा अगर कोई startup इस्टार्ट करना चाते हैं prototype लेकर आए 3D printing के अंदर हमें यहाँ पर prepare में एक तरी से market campaign के अंदर में define कोई product policy इन सब में help provide कराएंगे अगर कोई अच्छा सा idea देखने को मिलता है तो कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि जो हमें पर student entrepreneur program है यहाँ पर यह इसके चलते हैं बच्चों के अंदर ऐसी चीज़े डवलफ करने को इसके जा रही है business type में तो इस तरीके समझ सकते हैं आगे चलते हैं यहाँ पर basic लिए बात की जा रही है economic advisory जो council है to the prime minister तो इनके दोरह release कीगे quality of life for elderly index तो ऐसे question भी आप लोगों से बन जाएंगे quality for life for elderly index जो है किसके दोरह प्रसुत किया गया है तो economic advisory council of prime minister इनके दोरह बोला गया अभी फिलाल हमारी country में जो बुज़रुग population है वो आने वाले time में बढ़ने वाली है 2001 के करीम में 12% 2001 के करीम में 37% 2026 में होने वाली है लगबग 12% 2050 में होने वाली है लगबग 20% यानि के 2050 तक अपने देश की लगबग 20% population जो है वो बुज़रु केटेगरी में आप लोगों को देखने को मिलेगी तो इसके चलते हैं अगर आज की एट में वो एक जो एकनोमी से लेटेड जो भी इशूज है गोर्मेंट ओफ इंडिया के खासकर प्राइमिस्टर से लेटेड हाँ पर यह चीज़े देखती है तो basic information है कोई भी confusion mind में नहीं होना है cabinet के द्वारा अभी हाँ पर बात की गई basically यह है यह है यह है आपर के गाली के गाली amendment to frontier protocol दोनों normally बात करते हैं ozone layer के बारे में तो अगर ozone layer आप लोगों से पूछ ले कहाँ पर है कोई भी तो याद रखे का status pair और trop pair के बीच में आप लोगो ozone layer देखने को मिलेगी यह कर्मन लाइन है यह basically 100 km है यह आपर इसके बाद में बुला जाता है कि space में इंसान पहुँच गया है अगर इसके पास चला जाता है तो ठीक है अभी हाँ पर हमारी country में ozone layer के उपर काम करने की कोशिस की जा रही है इसके चलते बोला गए कि hydrofluorocarbon जो है ठीक है HFC जो है hydrofluorocarbon जो खासकर refrigerator यह फिर AC से भार निकलते हैं तो उसको phase manner में कम करने की बात की जा रही है phase manner मतलब 10% कम करेंगे 2032 तक 20% कम करेंगे 2037 तक 30% कम करेंगे 2042 तक 80% कम करेंगे 2047 तक तो यह इस तरीके से इनके द्वारा step यहाँ पर रखे गए है तो इसके चलती इंडस्टी के दोरें बोला गया कि 2023 से काम करने इसके उपर स्टार्ट की जाएगा तो जल्दी से जल्दी चीजों को निप्टाया जाएगा ओजोन अगर डिपलेशन होती जाज़े जाएगी तो परतिव पर क्या होगा बेसिकली बहुत सारी बीमारिया रखनी स्टार्ट हो जाएगी क्योंकि अल्ट्रा वाइलेट जो रेज होती है उनको रोका जाता है ओजोन लेयर के द्वारा कि गाली अमिंडमेंट 2016 का था था मॉन्टियल प्रोडोकोल को बिसिकली जो यहाँ पर निकल रहा है था ठीक है तो इंट्रिगल एग्रिमेंट था ग्रेज्वली कैसे हम लोग को चीजों को इंप्लिमेंट करना है हाइड्रो फ्लोरो कार्बन को और मॉन्टियल प्रोडोकोल तो था यहाँ पर ओजोन लेयर से लेटेड नाम दियेगे तो यह दोनों ओजोन लेयर से लेटेड है तो यह कुश्चन पहले पूछे जा चुके हैं और आगे भी बन सकते हैं तो बेसिक इंफोर्मेशन अगर माइन में किलर रहेगी तो फिर आप लोग को इंफुजन देखने को नहीं मिलेगा ठीक है थोड़ा सा आइडिया रखेगा आगे चलते हैं ग्लोबल जियो स्पेसल इंफोर्मेशन कम्मूनेटी के बारे बात की जा रही है इस लिए इसके चलते हैं आप लोग इसके बारे में याद रखेगा तो उसको भी साथ में लेकर चला जा रहा है इसके चलते इसे चीज़ी इंफ्लीमेट होनी भी चाहिए हैं तो इसके चलते आइडिया रखेगा प्राइमिस्टर जो हैं पर प्राइम स्टोफ इंडिया उनके द्वरा आत्म निर्बर नारी सक्ती से सम्वाद यहाँ पर यह एक प्रोग्राम स्टार्ट किया गया जिसमें वूमेन सेल्फ एल्फ गुरूप जो है वो आगे निकल कराए और दीन द्याल अंतियोद्धा योजिना रूरल लाइव डिहूड मिसन के तैत यहाँ पर काम करने की कोशिस किए गये ताकि इनकी जिन्दिगों थोड़ा सुधारा जा सके सेल्फ एल्फ गूरूप काभी सारे आगे भी आये निकल अगर कोविर नाइटिन के साथ में आप लोग ने देखे नहीं को बहुत सारे महिलाओं के द्वारा मास्क बनाएगे सैनेटाइजर ये फिर फूड प्रोवाइड कराये गया तो इस तरीके से उनको भी रिकरगनाईज करने की बात की जा रही है तो बेसिक चीजें कन्फ्यूज नहीं होना है ठीक है आगे चलते हैं यहाँ पर पाकिस्तान के द्वारा कुछ यहाँ पर अभी मिसाइल लोंच कीगी तो कोशन बन सकते हैं क्योंकि पोडोसी देश है क्या क्या हरकते कर रहा है पाता चलना चाहिए तो गजनवी नाव रखा गया इसका इससे पहले साहीन 3, बाबर क्रूज और इसके साथ में फटै वन तो यह भी हाँ पर लोंच कीगी है तो उसके चलते हैं इंडेक्स तयार किया गया तो इंडेक्स में यहाँ पर बेसिकली डिटेल बैंकिंग की इन्वेस्टमेंट इंस्वरेंस पोस्टल यहाँ पोस्टल एज जो हाँ पर पैंसन सेक्टर है उसको यहाँ पर इंक्लूड करने की कोशिस के गए तो यह इंडेक्स जो है जिसका नाम जएगा है फाइनेंसल इंक्लूजन इंडेक्स तो रिजब बैंको फिंडेक्स के द्वारें आपर यह तयार किया जाएगा यह इंपोर्टेंट है तो फरस्ट बाई मंतली जो मोनेटरी पोलिसी है ठीक है तो उसके चलते हैं आपर यह पर लेगिन जुलाई में हापर इसको प्रसुत कियाएगा Normally तो यह यह जाद है कन्फुजन में नहीं होना है बस्याद रखेगा इंडेक्स जो है कोन प्रसुत कराया रहा है और क्या-क्या में फॉम्पोनेंट है कुछ चीं So तो ये याद रखेगा ये हैं आपर काफी खतरनाक इंसान जिसका नाम है Alexander Lukasinko तो ये Belarus के आपर लेडर हैं और ये यूरोप के अकेले dictator इनको बुलाता है फिर यूरोप के last dictator इनके द्वारा जो भी हरकत है की जाती है पर लेकिन वो देखता नहीं है कई बार तो इसलिए दिक्कते देखने को मिलती है आजादी का Amrit Mohsav, MyGo और Ministry of Electronics Information Technology और United Women है जोईंटली उनके द्वारा Amrit Mohsav सिरी सकती Innovation Challenge लौँच किया गया जिसके चलते Women Entrepreneur को Business Man बनाने की बात की जा रही है तो नारी ससकती करन यहां पर इसका काम बेसिकली है यहां पर ठीक है तो यह कुछ बाते हैं बेसिकली इंडिया जो है उसके द्वारा मिलकर अभी और्गिनाइस करा गया इंडिया, ब्राजील और साथ अफरीका जिसको IBS से बोल जाता है यह टूरिजम मिनिस्टी के फिल्ड में ठीक है तो IBS से जो है ट्राइल एक एग्रिमेंट है इंडिया, ब्राजील, रसिया, इंडिया, ब्राजील, साथ अफरीका के बीच में और साथ-साथ कोपरेशन भी इसको कई बार बोल जाता है तो basic information थी, आगे चलते हैं हापा Ministry of Tribal के द्वरा प्लान के जा रहा है 200 करीब वंधन पर्डियूसर कमपनी यानि के देश के अंदर कम से कम 2000 करीब यहाँ पर कमपनी आए जो की वंधन के ओपर काम करें तो aspirational district जो है उनके अंदर ये काम करने की बात किए सबसे पहले तो इसी के साथ में transformation किया जा रहा है aspirational district program के यहाँ पर ताकि implement किया सके नीती आयोक की guideline के हिसाब से तो यहाँ पर scheme जोती तो यह रठाने में परदान मंतरी वंधन योजना तो उसको implement किया रहा है Tribal Cooperative Marketing Development Federation of India Limited यानि के TRIFD के दौरा ताकि चीजों को ढंक से implement किया जा सके ठीग है तो यह basic चीज़े है 9 foot tall statue यहाँ पर अभी महराजा रंजीत सिंग की वो भी Sikh community से लेटर थी तो लाहूर के अंदर vandalize कर दिया गया तो उसकी वेसे यह news में आ गया थे हैं आपर तो याद रखेगा तो 1970-1999 में इनके दौरा काफी large skill पर Hindu, Muslim, Sikh जो elite है उनके दौरा हैं आपर basically rule किया गया तो यह basic information है पर लेकिन फिर भी पता होना चीज़े रूड़ा गया Indonesia के अंदर काफी खतरनाक चीज़े देखने को मिलते थी virginity test के जाता था woman का अगर उनको आर्मी में जाना है तो 2014 में भी इसके खिलाब काफी सारी चीज़े हुई यहाँ पर तो उसको भी बंद कर दे गया तो first exposed by human right was 2014 में और international organization के द्वारे बोलागे कि यह गलत बात है इस तरीके से virginity test करते हो 1965 में यहाँ पर आया और तब से चीज़े चली वह आरती और woman के लिए discriminatory nature की थी यानि कि woman का होता था बस male का नहीं होता था तो इसके चलती तो बोला गया है यहाँ पर बेसिकली virginity जो test था इसको यहाँ पर hey man, two finger या फिर vaginal expansion examination का भी नाम इसको दिया गया तो यह तरीके से चेक करते थे कि महिला ने कभी intercourse किया या फिर नहीं किया है अगर किया है तो वो fit नहीं है आर्मी के लिए ऐसे कुछ हरकते इनकी देखने को मिलती थी तो WHO ने भी बोला कि यह क्या घर की घटिया हरकते कर रहो यह धंदे छोड़ दो और इंसानों की तरह इंसानेत वाले काम करो तो यह थोड़े सुधरे अब इनके द्वारे इसको बंद करने की बात की गई ठीक है fit इंडिया freedom जो run है यहाँ पर यह काफी important थी फिट इंडिया freedom run जो है यहाँ पर यह आप लोग को देखने को मिल रही है तो यहाँ पर 9th iconic location पर इसको launch किया गया 75 district के अंदर 75 village के अंदर इस district में हाँ पर इसको basically बोला गया October 2000 basically October 2021 तक के हाँ पर continue करने की बात ठीक है तो यह कुछ basic information थी यहाँ पर इसके बारे में आजादिकामरित मोचसव जयाँ उसके चलते हैं Indian Air Force के द्वारे हाँ पर All Women Tri Service यह mountainean team जो है start किये थी अगस्त के माइने में और 15 अगस्त तक हाँ पर इनको यह है basically mountain minirang तो mountain minirang को हाँ पर basically हाँ पर यह पहुंचेते हैं तो mountain minirang का है यह हिमाचल परदेश के अंदर में है तो इसके चलते हैं हाँ पर यह basic information बन सकती है आगे चलते हैं रक्सा मंत्री है जो राजनाथ सिंग जी उनके द्वारे हाँ पर IDEX इसको बोलते हैं innovation for defense excellence defense basically innovation organization तो उसके चलते हैं 35 problem जो है 13 तो थी हाँ पर service के और basically 22 थी हाँ पर defense sector के उनको solve करने की बात की इसके चलते हैं हाँ पर defense इंडिया start-up challenge निकाला गया ठीक है पांचवे नंबर का तो इसमें क्या था basically जैसे हाँ पर बात करें situational awareness, augmented reality, artificial intelligence इसी के साथ में एरकाफ, trainer, non-lethal device, 5G, underwater domain awareness, drone यहाँ पर SW, RMS and data capturing तो बहुत सारे से मुद्दिती जिनके अपर इंके दौरा काम करने की कोशिस की जा रही है और चीजों को सही direction देने की कोशिस भी की जा रही है ठीक है तो बेसिक information हो गई, Leon, Macy के दौरा यहाँ पर अभी basically Leon, Macy के दौरा basically हाँ पर अभी कुछ बाते देखने को मिली जिसमें fan token एक याद रखीगा आप लोग सब्द, fan token एक currency type में हाँ पर देखने को मिला, जैसे आप लोग क्या करते है कई बार कई आप लोग ना कोई एक्स्टा information देखने को मिलेगी, यानि कि इस तरहीं नहीं कि fan के लिए बस particular चीज़े provide करवाना, तो इसके fan token नाम रखा गया, तो यहाँ पर social basically इस platform को बोला गया, और यह cryptocurrency से related है हाँ पर यह, ठीक है चार महीना होगे, 33 जज़ के अंदर में, एक seat अभी खाली है, तो collegium के द्वारा appointment के गया है, collegium में total मिलागर कितने member होते हैं, तो collegium में total मिलागर 5 member होते हैं, 4 प्लस 1, 1 को नहीं सीब्धिस उफ इंडिया वागी के 4 हैं, तो उसके चलते हैं आपर collegium appointment का काम करते हैं, तो यह basic information, all India elephant और tiger population का estimation लगाने की बात की जारी है, first time 2020 में, 22 में, तो इसके चलते हैं, आपर all India, elephant and tiger का एक तरीगा census आप लोग को देखने को मिलेगा, तो world elephant day के रूप में हाँ पर यह occasion celebrate किया रहा है, इसी के साथ में जो elephant है, IUCN International Union for conservation के दयत, यहाँ पर threatened की category में देखने को मिलेगा, Indian elephant जो है, वो listed है, आपर appendix, जो conservation of migratory species है, ठीक है, conservation of migratory species की याद रखेगा, 2020 में जो meeting होई थी, एक गुजरात, गांधी नगर में होई थी, ठीक है, तो यह कुछ बाते हैं, जिसके अंदर ही police form देखने को मिलेगे, तो बोला गया कि यहाँ पर policeman is a citizen with uniform, और citizen is a policeman without uniform, तो यहाँ पर एक तरीगे से उमीद यह launch किया गया, उडिसा के जो forest environment और department है, उनके द्वारे हाँ पर tourist activity को बढ़ाने के लिए, हीराकुन रिजर्ब में कुछ चीजे और longest dam अगर कोई आप लोगों से पूछ ले, तो हमारे देश का हीराकुन डैम है, यह मैं basically question आप लोगों से बन सकता है, स्वर्णिम विजे, वर्स अभी victory flame यहाँ पर देखने को मिली, अभी आप लोग 2021 में जैसे हैं, तो 1971 में क्या हुआ, आजादी मिली बंगलादेश को, तो बंगलादेश नहीं country बना, तो 50 सार उसके पूरे होगे, तो उसी को celebrate यहाँ पर किया जा रहा है, तो celebrate के चलते चलते हाँ पर basically south तक चीजे पहुँच गई, तो Indra Point का नाम सुनाओगा, आप लोग ने Indra Point पूछे कहाँ पर है, तो Great Nikovar में आप लोग को Indra Point देखने को मिलेगा, ठीक है, तो Indra Point जो था कहाँ पहले यह Indra Point होगरता था, इसको पहले हाँ पर Pagmalion या फिर, यहाँ पर इसको Parson Point के नाम से जाते थे, लेकिन Indra Ghandi जी के दोरा विजिट किया गया 1994 में, उसके बाद में इसको 10 October 1985 में इसको डिकलेर कर देगा Indra Point, यानि कि south most point जो है, उसको Indra Point बोल देगा है, इंडिया का, तो यानि कि 50 भी जो anniversary यहाँ पर celebrate की जारती, उसके चलती हाँ पर यह चीज़ अभी news में आगी, तो confuse आप लोग को नहीं होना है, ठीक है, यहाँ पर बात की जारी है, एक नई तरीए का hand grade net, आप लोग को offensive mode में और defensive mode में, तो यह चीज़ आप लोग को देखने को मिलेगी, जब इसके उपर cover होगा, तो defensive mode में cover नहीं होगा, तो यह offensive mode में देखने को मिलेगा, तो इसके वे से यह news में आ गया है, यह काफी important मुद्ध है, जो एक्जाम में आप लोगों से पूछे सकता है, देहली high court के दौरा अभी right to privacy, जो है उसके अंदर यहाँ पर right to be forgotten वाली बात जो है, वो accept कर ले गई है, यह एक तरीगे से right to privacy के अंदर आएगा, right to be forgotten मतलब, अगर कोई UTCD हरकते कर देता है, उसकी वीडियो काट ली गई पर फिर भी इनकी जिंदगी में जो पुरानी हरकते की गई थी, उसकी वैसे दिक्कते देखने को मिली, तो यह court पहुच गए कि इनकी सारी वीडियो जो है, सारे फोटोस जो है, जो पुराने पड़े में, वो हटा दिये जाए, तो right to be forgotten या फिर right to be left alone, दोनो आप लोग यहाँ पर इसी के अंदर देखने को मिलेंगे, तो right to be forgotten जो है, यहाँ पर बोला गया, तो यह right to privacy के अंदर आता है, और right to privacy आर्टिकल 21 के अंदर आता है, तो personal data bill भी हमारी continue pass किया गया, पार्लिमेंट के पास किया जाना है, उसके चैद भी हाँ पर चीज़े है, 2007 में right to privacy जो है, वो fundamental right बन गया, केस पता स्वामी केस के बाद में, तो आर्टिकल 21 के देख यहाँ पर यहाँ पर यह बोला गया, पार थड में, कि इंसान को यह वाला हक मिलना चाहिए, तो इसके चलते हैं, तो right to be forgotten, यह भूल जाना जो गलत हरकते हुई है, तो उसके चलते इंडियन एर फोर्स के द्वारे हाँ पर operation चलाया गया, कई सारे जो अपने country के region है, और कई सारे नेपाली जो है, operation देवी शक्ती के बारे में, अगर आप लोगों से पूछ ले, तो अफगानिस्तान से अपनी जनता को निकाला गया, तो उसके चलते है, operation देवी शक्ती नोर्थ इस्ट में जियो टूरिजम बढ़ाने के बात के गये, अभी हाँ पर जियो हरेटेस साइट नोर्थ इस्ट में इडेंटिफाइए के गये, जैसे हाँ पर मजुली आसाम के अंदर में, ये एक रीवर के अंदर आइलेंड देखने को मिलेगा, वर्ल्ड का लार्जस इस्ट में बढ़ाने के लिए, इंपोर्टेंट न्यूस है कि 2023 को जो हम लोग सेलिबेट करने वाले है, इंटरनेसल इयरोप मिलेट सेलिबेट करने वाले है, तो यूणियन अगरिकल्चर मिनिस्टर के दवारा लौंच के गया है, नैसनल फूड और नूटरिशन कमपेइन जो है, यह बेसिकली किसानों के लिए, और यहाँ पर ओर्गिनाइस करा जा रहा है, इंडियन कांसिल ओफ अगरिकल्चर रिसेच के दवारा, तो यहाँ लिए किसानों को भी कम से कम हेल्थ का ध्यान रखना है, जो दूसरों की हेल्थ के बारे में सोचते रहते हैं, अपनी इस तरीके चीज़े देखने को मिलेटिक है, तो यह बेसिक इंफोर्मेसन यहाँ पर हो जाती है, यूनियन, जो यूनियन मिनिश्टर फोर हैल्थ जो हैं, और फैमिली वेलफेर, उनके द्वारा चार्ज लिया गया तो बोला गया, टीबी, जो यहाँ पर पार्टनर सी बो टार्गेट है, अब टार्गेट कितना अचीव हो पाएगा, वो देखने को मिलेगा, हिंदुस्तान राइनोटिकल जो लिमिटेड है, उसके द्वारा भी सक्सिस्फुल जो ग्राउंड लेल पर यहाँ पर टेक्सी के तोर पर इसको यूज़ किया गया, हिंदुस्तान टू टार्गेटरी है, आपर उनके द्वारा, बेसिकली है, आपर मल्टिपल प्रोब्लम देखने को मिले थी, इससे पहले जब हमारी कंट्री में 14 सिटर का हमारे द्वारा एरक्राप्ट बनाया गया था, इसका नाम था सारस, तो इसमें दिक्का देखने को मिले, पर यह डू ट अगर यहां से आगे जाते हैं आप लोग तो इस टेट ओफ डोवर आप लोग को देखने को मिले थी, तो यहां पर दोनों कंट्री मिलकर यहां पर काम कर रही थी, तो यह इंडिया और विसिकली यूके के बीच में है, एक सिस्टम में जिसको बोलते हैं आपर कारेज सिस्टम, तो यह सिस्टम है, वोटर का है यहां पर पानी जमीन के अंदर से निकालना बिसिकली बिना पंपिंग किये वे, तो यह अफगानिस्तान के अंदर यह सिस्टम मरता हुआ जा रहा है, जबकि संगम जो खासकर साउथ इंडिया के अंदर, केल्ला, यहां पर यहां पर इराग के अंदर और यहां पर सिर्या के अंदर से जो होते हुए गाती है, उसको बेसिकली बोलते हैं, मैं सुपोर्ट आमिया, इसके बीच वाला एरिया, आगे किर जाती है यहां पर पर पर्शन गल्फ के अंदर में, तो यह इसके बारे में बेसिक इन को फाउंडर थी अपने हस्बेंट के साथ में जिनका नाम है भारत पटनागर ठीक है तो यह है बेसिकली इनकी फोटो तो एक अन्फूजन नहीं होना चाहिए थोड़ा सा याद रखेगा यह एक इंपोर्टेंट न्यूज यहाँ पर आप लोगे लिए हो सकते हैं बेसिकली ह हमारी कंट्री के दौरा मोलदीव के अंदर में और मोलदीव के अंदर भी किसी कंपनी का सबसे बड़ा प्रोजेट यह देखने को मिला है जिसमें अलग-अलग जो आइलेंड है उनको कनेट करने की बात की जा रही है तो यहाँ पर बेसिकली विलगली इसी के साथ में इसी प्राइज जिसको एफ आर पी आप लोग बोलते हैं वो बेसिकली अनॉंस कियागा है सुगर के लिए तो काफी ज़दा है यह न्यूज में हाँ पर अभी आप लोग को देखने को मिला तो यहाँ रखेगा है यहाँ पर यह जो डिसाइड कियाता है तो यहाँ पर कमिशन फ सकती है आगे भी कोशन पुछ जा चुके हैं पहले भी फिरी पुछ जा सकते हैं गुजरात के अंदर जो टेंपल थे हैं आप और उसको रिनवेट करने की बात की परसाद इसकीम केता है तो परसाद इसको बोलते हैं पिल्ग्रेमिज रिजुमनेशन एंड इस्प्रेच्व इनके द्वारा माने जाता है कि यह बनाया गया तो यह इसके बारे में बेसिक इन्फोर्मिशन है कुछ ठीक है एक यहाँ पर बात की जारे मिनिश्ट्य ओफ टेक्स्टाइल के द्वारा एक इसकीम है जिसका नाम है सामर्थ तो सामर्थ जिसकीम है वो टेक्स्टाइल सेक् and MSME Association मिलकर काम करें ताकि एक तरीगे से activity को बढ़ाया जा सके बाकि यहाँ पर यह news बास करी है Fit India Mobile App के बारे में Fit India Moment के बारे में बताया था तो Fit India Mobile App के बारे में बात की जा रही है अब Mobile App भी यूज़ करकर आप लोग यहाँ पर देखते हैं जो की खेल दिवस की रूप में सेलिबेट करते है नेसले स्पोर्ट डे प्रामिस्टर साब के द्वरा लौच के गया कि Fitness का डोज आजा घंटा रोज तो इसके चलते आगे भी चीज़ें हाँ पर implement की जा रही है इसी pattern में तो confused मत होना देश के अंदर इस तरीगी चीज़ें implement कई बार की जाती है ताकि चीज़ों का अम लोग ढंग से आगे लेकर चलते रहें तो आप लोग में से कितने ऐसे लोग है जो daily regular exercise करते हैं फिर yoga करते हैं बताइए yes या फिर no अगर नहीं करते हैं तो इसको life का part बना लिजे ये basically life का part होना चाहिए अगर regular life का part रहेगा तो अच्छे से life को enjoy आप लोग कर पाएंगे तो ये था total आज का discussion मैं आसा करता हूँ श्यांदार तरीके से आप लोग ने इसको enjoy किया होगा अगर हा तो feedback देकर जूरूर जाना feedback क्या कर सकते हैं आप लोग वीडियो को dislike कर सकते हैं अगर पसंद नहीं आई है और like कर सकते हैं अगर पसंद आई है 10 में से कितने number आप लोग देंगे इस वीडियो को यह जुरू बताएगा अगर आप लोगों से में feedback पूछो इसका ठीक है बाकि अगर लगता है वीडियो देखने के बाद मैं आप इसकी PDF चाहिए तो टेलिग्राम से जाकर डाउनलोड कर लेना टेलिग्राम पर आप लोग इसकी PDF मिल जाएगी और अगर लग रहा है कि चीजे अच्छी हैं दूसरों तक भी पहुशने जीए तो इसको दूसरों तक भी जरूप हुचाना ताकि जादे से जादे लोग जो हैं इसका फाइदा उठा सकें बाकी यहाँ पर भी आप लोग करेंट होसकते हैं टूटर इस्टाग्राम फेस्बुक पर तो आसबास सफाइर रखिए पानी और पेड़ पोदो को सेव किजए पूलतिनों और पास्टिक बैग बगरा बिलकुल यूज नहीं करना है तो मोज लो रोज लो नहीं मिले तो खोज लो और अपना ध्यान रखो और हमेशा खुज रो तो बड़ो कुनों मस्ते चोड़ो को प्यार चोड़ी सी लाइफ एंज्योई करार मिलता हो नेक लेक्चर में तब तक के लिए जैहिंद